हेलो डियर स्टूडेंट, आपका स्वागत है TECNO के सॉल्यूशन में। तो TECNO 2023 का जो फेज 3 है उसके सॉल्यूशन के बारे में अपन जो है बात करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 की बात करेंगे, डायमेंशन ऑफ पावर की बात कर रहे हैं। तो डायमेंशन ऑफ पावर अपने को सीधा याद होता है, क्या होता है, M L square, M L square T minus three. अपन निकाल भी सकते हैं कैसे कि अगर पावर की बात करें तो पावर क्या होता है, डब्ल्यू डिवाइडेड बाई क्या होता है, टी, है ना। तो डब्ल्यू की डायमेंशन क्या होती है, M L square T minus two divided by T. तो ये हो जाएगा आपका M L square T minus three. तो ऑप्शन 1 करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन मूव करेंगे। यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the velocity of particle depends upon T as एक फंक्शन दे रखा है उस हिसाब से द यूनिट ऑफ ए, ए की यूनिट पूछी है। तो जो वेलोसिटी, वेलोसिटी बराबर v बराबर क्या लिख सकता हूं, ए, क्योंकि सबकी यूनिट तो क्या होगी, सेम होगी, यहाँ डायमेंशन तो क्या होगी, सेम। तो जो ए की यूनिट होगी वही किसकी होगी, v की, मतलब v की यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकेंड। तो ए की भी यूनिट क्या हो जाएगी, मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट नेक्स्ट बोल रहा है कि इन इक्वेशन आपको दे रखा है F equal to alpha square T minus square beta V square, what will the alpha by beta की डायमेंशन अपने को पता करनी है। तो यहाँ पर alpha F is equal to alpha square beta V square is equal to T square beta V square. इसको इस टाइप से सिंपल सा लिख देंगे अपन, लिख सकते हैं क्योंकि डायमेंशन सबकी क्या होगी, सेम। यहां से अपन क्या करेंगे, वन बाई बीटा की डायमेंशन निकाल देंगे। तो वन बाई बीटा क्या हो जाएगा, वन बाई बीटा यहां से हो जाएगा F V square divided by F V square divided by T square. ये वन बाई बीटा की डायमेंशन आ गई। अब दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, F into F V square divided by T square is equal to alpha square beta square into V square. यहां से जब सॉल्व करेंगे तो अल्फा बाई बीटा की जो अपने को डायमेंशंस यहाँ पे जो मिलेगी वो डायमेंशंस क्या मिल जाएगी, M one L cube T minus five. Option fourth जो है अपना इसका सॉल्यूशन या जो आंसर है वो आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में अपने को पता करना है कि भाई एरर कितनी है, रिलेटिव एरर कितनी है। तो अपना फॉर्मूला जो है तो delta P by P, P में अपने को एरर पता करनी है। ये जो पी दे रखा है इस पी में अपने को क्या पता करनी है, एरर। ठीक है, तो क्या पता कर लेंगे रिलेटिव एरर के लिए, half into delta A by A plus आपका आ जाएगा two into delta B by B plus three into delta C by C plus फोर इंटू, क्योंकि जो एरर होती है हमेशा ऐड होती है, ठीक है, डेल्टा डी बाई डी। तो यहाँ से ये जब रखोगे आप one by two, delta A कितना है दो, प्लस ये कितना है दो इंटू एक, प्लस ये कितना है थ्री इंटू कितना हो जाएगा थ्री, प्लस फोर इंटू कितना हो जाएगा आपका ये फाइव, ये ट्वेंटी हो गया, ये नाइन हो गया, ये टू और ये वन, तो हो जाएगा थर्टी टू परसेंट। ऑप्शन थर्ड जो है अपना करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट बोल रहा है कि यहाँ पर K is Boltzmann constant and theta is temperature, the dimension of beta R, beta की डायमेंशंस जो है अपने को यहाँ पर पता करनी है, बीटा की डायमेंशंस पता करनी है। तो बीटा की डायमेंशंस मैं ये जान सकता हूँ जो P की जो डायमेंशंस है वो किसके बराबर होगी, अल्फा बाई बीटा के, और जो minus alpha Z divided by K theta जो है वो किसके बराबर हो जाएगा वन के। तो माइनस तो हटा ही दो, कोई फर्क पड़ता ही नहीं इसका तो। तो यहाँ से अगर मैं किसकी बात करूँ, अगर मैं अल्फा की डायमेंशन निकालूं, z मेरा क्या डिस्टेंस है, तो z को अल्फा इंटू क्या लिख दिया L, के थीटा, के थीटा मतलब के तो क्या है बोल्ट्जमैन कांस्टेंट और थीटा क्या है टेम्परेचर। तो ये एनर्जी की डायमेंशन होती है, जो एक एनर्जी का एक फॉर्मूला होता है U equal to three by two K T, तो वहाँ से के थीटा, ये वही डायमेंशन किसकी होगी एनर्जी की। और एनर्जी को अगर आप डिवाइड कर देते हो लंबाई से, है ना, तो वहाँ से फोर्स मिल जाता है आपको, क्या मिल जाता है फोर्स। तो जो अल्फा की डायमेंशंस आई वो फोर्स की डायमेंशंस हो गई, और प्रेशर को क्या लिख सकते हैं फोर्स बाई एरिया, और इसकी डायमेंशन क्या हो जाएगी फोर्स, और ये क्या हो जाएगा आपका, ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, ये किसकी डायमेंशन मिल जाएगी बीटा। तो एफ से एफ तो कैंसिल हो जाएगा, और बीटा की जो डायमेंशंस होगी, बीटा की डायमेंशंस आपकी किसके डायमेंशंस के बराबर हो जाएगी एरिया के बराबर। ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। देखो the acceleration of moving body can be formed, मतलब एक्सेलरेशन त्वरण किससे दिखाया जाता है, वो वीटी ग्राफ की क्या होती है slope, slope of the velocity, वेग समय ग्राफ की क्या होती है प्रवणता। तो इसका ऑप्शन थर्ड जो है सीधा ही क्या हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि the maximum height attained by the rocket, तो वीटी ग्राफ का जो एरिया होता है, वीटी ग्राफ का क्या होगा एरिया, वो वीटी ग्राफ का एरिया जो है अपने को क्या प्रोवाइड करेगा मैक्सिमम हाइट अटेंड, कितनी हाइट जो है इन्होंने अचीव की है वो हाइट अपने को प्रोवाइड करेगा। तो इसका एरिया निकालो, ये आ जाएगा हाफ इंटू, ये आ जाएगा आपका टेन थाउजेंड और ये आपका आ जाएगा हाफ इंटू, ये आ जाएगा हंड्रेड इंटू थाउजेंड, तो ये हो जाएगा फिफ्टी, तो ये फिफ्टी किलोमीटर हो गया आपका, और ये टेन किलोमीटर, तो कितना हो गया total sixty kilometre. Option fourth correct हो गया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं।
नेक्स्ट, एक particle, the relation between time t and position x is expressed by एक इक्वेशन के द्वारा ये जो है रिलेशन अपने को दे दिया गया है। तो x बराबर two minus twelve t plus six t square इस टाइप से रिलेशन दिया गया है। What will be the displacement of the particle when it change it direction. जब भी कोई पार्टिकल डायरेक्शन चेंज करता है तो उसकी वेलोसिटी जो है वो वेलोसिटी जीरो होती है। जब भी डायरेक्शन चेंज होती है तो वेलोसिटी क्या होती है, जीरो। इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो अपने को क्या मिलेगी, वेलोसिटी। तो dx by D T बराबर v, तो यहाँ से आ जाएगा माइनस का ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व टी, तो यहाँ से जो t बराबर अपने को मिला वो वन सेकेंड मिल गया। t बराबर कितना मिल गया, वन सेकेंड। अब इस t बराबर वन सेकेंड को अपन यहाँ पे पुट कर देंगे x, तो x बराबर टू माइनस ट्वेल्व प्लस सिक्स, तो यहाँ से जो आया अपने को x बराबर मिल गया माइनस का फोर। ये ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो गया यहाँ पे। Next question number, next question की अगर अपन बात करें तो क्या बोल रहा है कि particle start from rest and moves with acceleration a बराबर t equal to k t, displacement of s of the particle, displacement बताना है अपने को। तो क्या लिखेंगे, a बराबर क्या लिख देंगे, dv by d t, dv by d t बराबर क्या आ जाएगा के टी, तो dv बराबर क्या आ जाएगा के टी डी टी। अब इसको इंटीग्रेट करोगे तो v बराबर क्या आ जाएगा के टी स्क्वायर बाई टू। अब देखो v को अपन क्या लिख देंगे, ds by d t, ds by d t बराबर के टी स्क्वायर बाई टू। तो यहाँ से अगर ds और इसका इंटीग्रेशन करेंगे, ds का इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा s, और के टी स्क्वायर बाई टू का भी अगर अपन इंटीग्रेशन करेंगे तो s जो मिलेगा वो अपने को मिल जाएगा के टी की पावर थ्री डिवाइडेड बाई सिक्स। ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं, ये स्क्वायर है तो ये ऑप्शन नहीं होगा, तो नन जो है फोर्थ ऑप्शन जो है अपना करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे अब। Next, a body is dropped from a height h from the state of rest. It covers a distance nine, nine h by twenty-five in the last second. Last second के अंदर ये मान लो लास्ट n सेकंड चला, तो लास्ट सेकंड को क्या मान लेंगे, nth second. nth second के अंदर जो है वो डिस्टेंस ये कवर कर रहा है कितनी, इतनी। तो क्या लिखते हैं, एस एन एथ बराबर क्या होता है, u plus a by two into two n minus one, और s कितना है नाइन एच बाई जो है ट्वेंटी फाइव जो डिस्टेंस है इन्होंने कवर किया है, और इसको टाइम कितना लगा, u तो जीरो हो गया, g by two into two n minus one, और यहाँ पर h बराबर अपन कितना लिख देंगे, h बराबर लिख देंगे हाफ जी एन स्क्वायर। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से अपने को n मिल जाएगा, ठीक है, और n, n जो मिलेगा यहाँ पर, और उस n को जब अपन करेंगे तो यहाँ से n जो मिलेगा वो आपको n, n का वैल्यू यहाँ पे कितना मिलेगा, n का वैल्यू आपको फाइव मिल जाएगा, ठीक है। तो n का वैल्यू जब फाइव मिलेगा आपको, n का वैल्यू यहाँ पे सॉल्व करने पर क्वाड्रेटिक फाइव मिल जाएगा, और s बराबर क्या आ जाएगा, हाफ जी nine point eight into n मतलब पच्चीस, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव, और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो जो आपको आंसर जो है वो one twenty two point five option third correct मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि बर्ड है वो फ्लाई कर रही है दो कारों के बीच में, ये लिए दो कारें हैं, एक दूसरे की तरफ आ रही है, इसकी भी स्पीड 36 किलोमीटर पर आवर है और इसकी जो स्पीड है वो भी आपकी 36 किलोमीटर पर आवर है। दोनों की स्पीड वही है और दोनों एक दूसरे की तरफ आ रही है। On car has a speed, one car has a speed 27 and other car has, sorry, इसकी 27 है और इसकी कितनी है 18, और इनके बीच में जो डिस्टेंस है, है ना, the bird will start moving, bird एक तरफ से, और इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है 36। तो जो टाइम लगेगा यहाँ पर क्या लगेगा टाइम, सबसे पहले अपन टाइम को कैलकुलेट करेंगे कि इनको जो मिलने में जो टाइम लग रहा है, टाइम कितना लगेगा दोनों, तो 36 बट्टा अपन कर देंगे, कितना कर देंगे 27 प्लस 18, ये टाइम आ जाएगा। तो बर्ड भी इतने टाइम तक ही फ्लाई करेगा, बर्ड भी इतने टाइम तक क्या करेगा फ्लाई। अब मल्टीप्लाइड बाई क्या कर देंगे बर्ड का वेलोसिटी, तो मल्टीप्लाइड बाई बर्ड का वेलोसिटी करेंगे तो 28.8 किलोमीटर जो है ऑप्शन 1 जो है इतनी बर्ड जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस बर्ड क्या करेगा ट्रेवल करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या बोल रहा है उसको देखते हैं एक बार। A cricket ball is hit for a six leaving the bat an angle of 45 degree to the with the horizontal, the kinetic energy at the top. जैसे कोई भी प्रोजेक्टाइल मोशन होता है, कोई भी आपका प्रोजेक्टाइल मोशन होता है, तो जो टॉप पॉइंट होता है वहां पर जो वेलोसिटी होती है वो होती है आपकी u cos theta. तो इनिशियल k की बात करें तो k बराबर आपका आ जाएगा हाफ एम यू स्क्वायर, और टॉप पॉइंट पे अगर मैं k डैश की बात करूं तो half m u square cos square 45 degree, तो ये आ जाएगा आपका k डैश बाई के, ये हो जाएगा वन बाई टू। तो यहाँ से जो k डैश और k में जो रिलेशन है वो अपने को जो k बाई टू का ऑप्शन फोर जो है दोनों को डिवाइड करेंगे तो k बाई टू जो है आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन में अपने को जो है एक पार्टिकल की जो इक्वेशन दे रखी है, ये वाली इक्वेशन अपने को है ना, ये इक्वेशन दे रखी है प्रोजेक्टाइल की। अब अपने को पता करना है कि been projected from origin, uh, find the maximum distance it travel. तो कोई भी पार्टिकल जब प्रोजेक्टाइल मोशन करता है, जब वो मैक्सिमम डिस्टेंस ये मान लो x कवर कर रहा है, तो इसका जो y कोऑर्डिनेट है, इसका जो क्या कौन सा कोऑर्डिनेट है y कोऑर्डिनेट, वो क्या हो जाता है बोलो जीरो। तो इक्वल टू क्या रख देंगे जीरो, तो जीरो बराबर यहाँ रख देंगे root three x minus root three x square बट्टा सिक्स। यहाँ से रूट थ्री को अपन कॉमन ले लेंगे, तो रूट थ्री एक्स को कॉमन ले लिया तो ये बचा वन माइनस एक्स बट्टा सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से वन माइनस एक्स बट्टा सिक्स, तो यहाँ से अपने को क्या मिल रहा है वन माइनस एक्स बट्टे सिक्स बराबर क्या रख देंगे जीरो, क्योंकि बराबर किसके होगा जीरो के। तो यहाँ से जो है एक्स बाई सिक्स बराबर आपका आ जाएगा वन, ठीक है, ये उधर जाएगा तो एक्स बराबर यहाँ से कितना आ गया अपना सिक्स। ऑप्शन जो है थर्ड जो है वो करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि a fighter plane flying horizontally at an altitude of 1.5 kilometre with speed, ये इतनी स्पीड है 720 किलोमीटर, ये कोई फ्लाइट जा रही है 720 पर किलोमीटर से, ये ना फ्लाइट जा रही है 70 टू 720 पर किलोमीटर पर आवर से। At what angle from the vertical should the gun fire at the cell with muzzle speed 600 meter? तो देखो जैसे मान लो कोई ये किसी एंगल पर फायर की जा रही है तो दोनों का जो है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इक्वल होना चाहिए, नहीं तो वो हिट नहीं करेगा। इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो 600 कॉस थीटा आ जाएगा, तो अपन लिखेंगे 600 कॉस थीटा बराबर 720 को अपन मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो 720 को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे 18 बाई 5 से। सिंपल सी बात, 720 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे 18 बाई 5 से, क्योंकि उसको किलोमीटर पर आवर में अपने को चेंज करना है। सॉरी 5 बाई 18 से, 5 बाई 18 से मल्टीप्लाई कर देंगे, मीटर पर सेकंड में चेंज करना है। तो यहाँ से ये कैंसिल हो गया, ये 12 टाइम्स गया, ये आपका 10 टाइम्स गया, ये 2 टाइम्स गया, ये 3 टाइम्स गया, ये कट गया, तो यहाँ से थीटा बराबर कॉस इनवर्स 1 बाई 3 आपका आंसर आ गया। ऑप्शन जो है थर्ड जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट अपन बात करते हैं, क्या बोल रहा है कि a particle is fired with velocity u making and एक पार्टिकल को फायर किया you velocity के साथ, ये जो एंगल है वो आपका थीटा है, ये रहा, है ना। What is the change in velocity when it has highest point, change in velocity highest point पे। देखो इनिशियल वेलोसिटी v initial क्या होता है, वो होता है u cos theta i cap plus u sin theta j cap. और अगर v final की बात करूं टॉप पॉइंट पे तो जीरो प्लस क्या हो जाएगा u cos theta i cap. तो चेंज हुआ v final minus अगर v initial कर दो या v initial minus v final कर दो तो केवल और केवल u sin theta का चेंज हुआ। ऑप्शन थर्ड जो है अपना करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। नेक्स्ट बोला a car moves in a circular path of radius 500 with a speed 30 meter, it speed is increasing at the rate of 2 meter per second. तो कार का जो है अपने को एक्सेलरेशन जो है वो फाइंड आउट करना है। तो देखो जब भी कार इस टाइप के सर्कुलर मोशन में मूव कर रही है तो दो टाइप के एक्सेलरेशन इसके पास होंगे, एक तो होगा एटी और एक होगा एसी। एटी को बोलेंगे स्पर्श रेखीय त्वरण या टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और एसी को बोलेंगे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। तो यहाँ अब केंद्रीय त्वरण एसी बराबर तो आप सिंपल सा लिख दोगे v square by are.
AC बराबर V square by R. V कितना है आपका, वी जो है थर्टी इंटू आप लिख दोगे थर्टी, आर आपका कितना हो गया, आर हो गया पाँच सौ, तो ये लो ये कैंसिल हो गया, तो यहाँ से नाइन बाई फाइव मतलब आपको one point eight metre per second square मिल गया। अब दोनों परपेंडिकुलर है, ये टू है एटी तो, तो टू का स्क्वायर प्लस वन पॉइंट एट का स्क्वायर, तो यहाँ से जब अपन करेंगे तो जो आंसर जो है वो टू पॉइंट सेवन आ जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं तो क्या बोला है, plane is flying, uh, flying horizontally at an, uh, 98 meter second at release an object which reaches the ground in 10 seconds, the angle made by it when hitting the ground. देखो एक पार्टिकल है, ठीक है, is flying, ये दो a plane, uh, reaches the ground, the angle when hit while hitting the ground, ये ग्राउंड को हिट कर दिया। तो देखो इधर तो स्पीड कितनी रहेगी, जो प्लेन की स्पीड है 98 मीटर सेकेंड, और इधर कितनी हो जाएगी, v equal to क्या हो जाएगा, u तो जीरो है और कितनी हो जाएगी gt, तो gt nine point eight into ten, तो ये भी कितनी होगी 98 मीटर पर सेकेंड। अब देखो टेन थीटा जो होता है वो आपका सिंपल सा हो जाता है v y by v x. अब यहाँ पे वी वाई भी कितनी है 98 और वी एक्स भी कितनी है 98, तो 98 98 से कट गया, टेन थीटा बराबर एक, तो थीटा बराबर जो अपने को वैल्यू मिली वो 45 डिग्री आ गई। तो ऑप्शन सेकंड जो है यहाँ पर अपना करेक्ट हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें इस स्प्रिंग की रीडिंग पूछिए कितनी रीडिंग होगी, तो जितना इधर बाहर है उतना ही इधर बाहर है, मतलब टेंशन क्या है सेम है, तो जो टेंशन लगता है यहाँ पर वही टेंशन की क्या देती है रीडिंग। तो टेंशन कितना लग रहा है यहाँ पर टेन के जी, तो रीडिंग भी कितनी आएगी टेन के जी, क्योंकि के एक्स होती है स्प्रिंग की, है ना, तो टेन के जी के वेट के बराबर जो रीडिंग आएगी ऑप्शन सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला कि ब्लॉक है मास एम का, ये लो एक मास एम का ब्लॉक है, इसको क्या किया जा रहा है, एक रस्सी से, एक रस्सी से खींचा जा रहा है, ये मान लो इससे रस्सी कनेक्टेड है, इससे खींचा जा रहा है। The exerted force on the block will be, अब ये फोर्स जो है पी है, इसका मास एम है, पहले तो, तो इसका इस, इस यहाँ पर जो टेंशन होगा यहाँ पर वो टी बराबर हो जाएगा एम इंटू ए। अब एम ए कितना है, F divided by capital M plus small M, ये फोर्स हो जाएगा। एम एफ पी, अब एफ कितना है पी के बराबर, तो P M capital M plus small M, option second जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, a particle is moving in X Y plane under the influence of force, मतलब मोमेंटम दे रखा है ये पी एक्स और पी वाई, है ना, तो एफ बराबर होता है D P by D T. और आप हमेशा ध्यान रखो जब भी साइन और कॉस के टर्म में इक्वेशन हो तो जो इनके बीच में थीटा आता है वो आपका कितना आता है 90 डिग्री, कितना डिग्री 90 डिग्री थीटा आता है, तो ऑप्शन जो थर्ड है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट बोल रहा है a bullet of 5 gram is moving with speed hundred metre and penetrating in wooden block. एक वुडन ब्लॉक में एक ये बुलेट है आपकी, मूव कर रही है, ये किस मीटर से, ये किस वेलोसिटी से मूव कर रही है, 5 मीटर पर सेकंड, और इसका जो मास है वो आपका कितना है, 5 ग्राम। अब क्या हो रहा है कि द एवरेज फोर्स कितना मूव की अंदर, एक्स कितना मूव की, 6 सेंटीमीटर, तो 6 इंटू टेन, जितना भी वर्क डन किया इसने, इसकी काइनेटिक एनर्जी को क्या कर दिया, जीरो, तो 5 into ten to the power minus three into V square, V square मतलब ten to the power four. तो यहाँ से अगर अपन करेंगे तो यहाँ से एफ बराबर जो आपको जो है, और दूसरा इन्होंने क्या दिया 5 ग्राम, हाँ तो ten to three into ten to the power six into ten to the power minus कितना लिख दिया अपन ने 2, तो यहाँ से एफ जो है आपको 417 न्यूटन आफ्टर कैलकुलेशन मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ से ये और 10 बचेगा और ये वापस से फाइव ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, twenty five by six into आपका 100 हो जाएगा, तो आपको जो है 4117 ये न्यूटन आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में ये जो वेलोसिटी है v है और ये जो वेलोसिटी है v1 है, तो अपने को v1 की वैल्यू बतानी है। तो देखो हमेशा ये कंस्ट्रेंट मोशन होता है, स्ट्रिंग का कौन सा मोशन होता है, कंस्ट्रेंट। तो इस केस में क्या होता है कि स्ट्रिंग की डायरेक्शन में वेलोसिटी जो है वो सेम होती है, तो v1 का ये घटक कंपोनेंट जो आएगा वो v1 cos 90 minus theta, मतलब v1 sin theta, तो v1 sin theta बराबर कितना आ गया v, तो यहाँ से v1 जो मिला वो क्या मिल जाएगा, v by क्या मिल जाएगा, sin theta. Option second जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने को देखना है कि अ फ्रिक्शनलेस मास 100 केजी, इसका 100 केजी है, 8 केजी और 4 केजी की ये दोनों ब्लॉक लटक रहे हैं, what force must be applied so ये कार्ट जो है मूव ना करे रिलेटिव टू। तो देखो कार्ट इस पे क्या लगेगा, सूडो फोर्स, और सूडो फोर्स किसके बराबर लगेगा, 8 इंटू ए के, पूरा सिस्टम एक्सेलरेट होगा तो इस पे क्या लगेगा, सूडो फोर्स। अब यहाँ जो टेंशन लग रहा है वो इस 4 केजी के कारण लग रहा है, और वो 4 केजी के कारण जो टेंशन है वो कितना है, 4g। तो आप क्या लिखोगे, 4g बराबर क्या लिखोगे, 8 इंटू ए, तो 4g बराबर 8 इंटू ए, और एक्सेलरेशन का जो मान होगा वो कितना हो जाएगा, एफ अपॉन टोटल आपका जो है, टोटल कितना वेट है, टोटल वेट है वन एक सौ बारह, तो यहाँ से ये हो जाए 40, ये 5, तो एफ बराबर एक सौ बारह इंटू पाँच, तो ये जब अपन करेंगे तो ये हो जाएगा अपना 500 और 560 न्यूटन। ऑप्शन थर्ड के अंदर जो है यहाँ दिख नहीं रहा, बट ऑप्शन थर्ड यहाँ मैं बता देता हूँ, ये ऑप्शन थर्ड, ऑप्शन थर्ड के अंदर जो 560 ये आंसर हो जाएगा। यहाँ पर अपने को क्वेश्चन नंबर 25 में दो ऑब्जेक्ट दे रखे हैं ए एंड बी, ठीक है। अब ए एंड बी में क्या पता करना है अपने को, टेंशन कितना है वो पता करना है। देखिएगा इसका एक्सेलरेशन इस तरफ होगा इस टेंशन की वजह से, ये टी लग रहा होगा, ये भी आपका टी लग रहा होगा, ये एम जी लग रहा होगा। तो देखो तो यहाँ पे एक कंपोनेंट आ जाएगा टी का भी इधर, तो टी क्या लिखोगे, टी साइन 45 बराबर एम ए, और इधर क्या आ जाएगा एम जी, ऊपर क्या लगेगा माइनस टी कॉस 45 बराबर का भी एम ए। अब दोनों को माइनस कर दो, माइनस जैसे ही करोगे तो आ जाएगा माइनस का एम जी और ये आ जाएगा प्लस का टू टी साइन 45 बराबर जीरो आ जाएगा। तो यहाँ से अगर अपन टी की बात करेंगे एम जी बाई क्या आ जाएगा, M G by root two जो है आ जाएगा यहाँ पे आंसर, ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। Thank you. इसी के साथ TECNO के सॉल्यूशन आपको मैंने 25 के विद आंसर्स सारे क्वेश्चंस जो है बता दिए।
हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं के के शुक्ला CLC का TECNO जो एग्जाम हुआ है 4 दिसंबर को, उसका सोल्यूशन लेकर आपके सामने केमिस्ट्री का सोल्यूशन हाजिर है। फर्स्ट क्वेश्चन 26 नंबर, ये आपके बोर्ड पर आपको दिखाई दे रहा होगा। Empirical formula of an acid is CH2O2, probable molecular formula of acid may be क्या होगा? तो यहां पर आप देखें कि मॉलिक्यूलर फार्मूला की अगर हम बात करते हैं तो ये इंपेरिकल फार्मूला होल एन, यहां पर एन एक पूर्णांक है, एक इंटीजर होता है जिसकी वैल्यू 1, 2, 3 या 4 इस तरीके से कोई इंटीजर टर्म हो सकता है, कोई पूर्णांक संख्या हो सकती है। और अगर इसके अकॉर्डिंग हम यहां पर चेक करें तो हमारा करेक्ट आंसर सेकंड होगा। ठीक है, ओके, क्लियर हुआ भाई। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में how many moles are there in 1 metre cube, ये डिमांड की गई है, हमसे पूछा गया है। तो कितने मोल्स होंगे? तो सबसे पहले आप ये देखें 1 metre cube is equal to 1000 litres होते हैं, इतने लीटर्स होते हैं। और एट एनटीपी, एट एनटीपी 1 मोल का अगर हम वॉल्यूम देखें, वॉल्यूम ऑफ 1 मोल, तो ये किसके इक्वल होगा? ऑलमोस्ट 22.4 लीटर्स। तो इस तरीके से मोल्स कितने बन जाएंगे हमारे? 1000 लीटर्स को अगर हम डिवाइड कर दें 22.4 से तो आंसर आ जाएगा 44.6, यानी फोर्थ आंसर करेक्ट है। ओके डियर, बात समझ में आ गई। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है the simplest formula of a compound containing 50% of element X, atomic mass दिया है 10, 50% ऑफ एलिमेंट वाई, एटॉमिक मास दिया है 20। अगर हम यहां पर इनका मोल रेशियो निकाल लें तो देखिए मोल्स रेशियो हम एक्स के लिए निकालते हैं, तो एक्स के लिए मोल रेशियो क्या होगा?
50% का मतलब अगर टोटल वेट 100 ग्राम है तो 50 ग्राम उसमें x है, इसका एटॉमिक वेट कितना है 10 है। इसी तरीके से हम मोल्स y के फाइंड कर लें, यहाँ भी वेट 50% हो जाएगा, एटॉमिक वेट कितना दिया है 20। अब ये मोल्स का रेशियो अगर हम निकालते हैं N X upon N Y का, तो ऐसे में रिजल्ट हमारा क्या बनेगा, 50 अपॉन 10 इंटू 20 अपॉन 50, और ये 50 से 50 कैंसिल हो गया, रेशियो आ गया टू is to one का, मतलब फॉर्मूला हुआ एक्स टू वाई। ये हमारा आंसर आ गया। एक्स टू वाई कहां पर है भाई, ये सेकंड हो गया। क्लियर, समझ गए? तो आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 29, यहां एक रिएक्शन दी गई है x plus two Y Z, five mole initially X के हैं, तो आइए इसको लिख लेते हैं रिएक्शन को एक बार आपको समझाने के लिए। Two Y is equal to Z, यहां पर x के 5 मोल्स इनिशियली गिवन है और 8 मोल ऑफ y given है और इस टाइम पर z 0 होगा। अब अगर यहां से हम आप देखें तो एक मोल x दो मोल y से रिएक्ट होता है और y कितना 8 मोल, तो 8 मोल y 4 मोल x से रिएक्ट होगा, 2 मोल y 1 मोल x से रिएक्ट होता है तो 8 मोल 4 से। तो आफ्टर रिएक्शन की अगर हम बात करें, अभिक्रिया के बाद यहां पर क्या होगा, एक मोल x बच जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, तो ये कितना बचेगा, बन जाएगा, कितना प्रोड्यूस होगा। अगर हम इस बात को समझें तो 2 मोल, यहां पर जो y है ये LR हो गया, लिमिटिंग रेजेंट हो गया, तो 2 मोल y से 1 मोल z बनता है, तो 8 मोल से कितना बनेगा, 4 मोल z का फॉर्मेशन होगा, यानी हमारा आंसर हुआ सेकंड। ओके डियर, बात क्लियर हुई? तो चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर 30, देखिए यहां पर कुछ कंपाउंड और उनके मोलर मास ब्रैकेट में गिवन है। यहां मास दिया है, वेट दिया गया है और पूछा गया इसका आंसर क्या होगा। तो भाई आप देखिए जितने भी कंपाउंड्स दिए हैं सभी में ऑक्सीजन के दो दो एटम्स हैं, मतलब 32 ग्राम ऑक्सीजन यहां पर अवेलेबल है। अब 32 ग्राम ऑक्सीजन इसमें है 44 में, 46 में 32, यहां सब में ये 32 32 ग्राम्स गिवन है। और बताना है कि इनमें से सबसे कम परसेंटेज ऑक्सीजन की कहां पर है। तो देखिए इसको कैसे करना है। अगर हम इन 4.4 ग्राम्स ऑफ CO2 में निकालें ऑक्सीजन का परसेंटेज क्या है, कितना ग्राम है। तो भाई देखिए 44 ग्राम में 32 है तो पॉइंट फोर, फोर पॉइंट फोर में कितना होगा, तो यहां पर 32 अपॉन 44 इंटू 4.4 इस तरीके से हम निकाल लेंगे। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये रिजल्ट आएगा 3.2 ग्राम्स। तो ये 3.2 ग्राम्स आ जाएगा। तरीका आप समझ गए होंगे कैसे निकालना है। इसी तरीके से अगर हम सेकंड केस में फाइंड करते हैं तो इसमें देखें 46 ग्राम में 32 है, तो यहां पर हम कैसे करेंगे, 32 अपॉन 46 इंटू क्या हो गया भाई 2.3, 2.3। अब अगर हम इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं तो हमें आंसर यहां पर ये आंसर नहीं, मतलब इसका आंसर कितना मिलेगा 1.6। अब इसी तरीके से बाकियों का भी अगर हम निकाल लें तो यहां पर देखो कितना आ जाएगा सिक्सटी ए, सिक्स पॉइंट एट के लिए अगर हम देखें तो 34 ये टोटल मॉलिक्यूलर वेट हुआ, इसमें ऑक्सीजन है कितना 32, इंटू करोगे 6.8 तो सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी 6.4 आ जाएगी। इसी तरीके से अगर इसमें सॉल्व करोगे तो 32 अपॉन 64 हो गया और इंटू कर दिया 1.6, इसे सॉल्व करोगे 0.8 आ जाएगा। तो सबसे कम ऑक्सीजन कहां पर हमें मिलेगी, एक तो 0.8 ये हो गया फोर्थ में और एक आ गया आपका सेकंड में 1.6। और इस हिसाब से अगर हम आंसर देखें तो फर्स्ट हो गया सेकंड एंड फोर्थ। क्लियर हुई बात? ओके डियर, तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हमारे पास ये है, एक मिक्सचर है जिसमें C H four C two H two was completely burn in excess oxygen. तो अगर इस चीज को हम समझना चाहते तो देखिए रिएक्शन लिख लें, C H four plus O two है, प्रोडक्ट बनाएगा C O two plus H two O. अब अगर इसको हम बैलेंस कर लेते हैं तो यहां पर 2 कर दें और ऑक्सीजन यहां पर हमारे पास कितनी हो गई भाई, देखें 4 हो गई, इसे 2 कर दें। इसी तरीके से C two H two plus O two product बन गया two C O two plus H two O. और अगर यहां ऑक्सीजन बैलेंस करें तो टू टू जा फोर और वन फाइव हो गया। ऐसे में यहां हम फाइव बाई टू लिख सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है, अगर यहां आप थोड़ा ध्यान से देखें कि yielding equal volumes of CO two and steam, यानी ये दोनों जब बर्न होते हैं, जलते हैं, तो हमें CO2 और स्टीम का दोनों से जो वॉल्यूम मिलता है वो इक्वल होता है। कैसे इस चीज को समझोगे, देखो जैसे यहां पर मान लीजिए कि हमने ये पॉइंट कर ली कि ये वन वॉल्यूम है, ये टू वॉल्यूम है, इसके स्टोचियोमेट्री से यहां पर कुछ नहीं लिखा, वन कंसीडर किया, ये टू है तो टू भी मान लिया, तो टोटल कितना हो गया, थ्री वी हो गया, टोटल वॉल्यूम थ्री। यहां पर देखो ये टू we है, ये वन we है, तो टोटल वॉल्यूम यहां पर भी कितना हो गया, थ्री we हो गया डियर, ठीक है। और इस तरीके से अगर हम देखें तो दोनों के वॉल्यूम हमें इक्वल मिल रहे हैं। जब इनकी स्टोचियोमेट्री कितनी है, इसका भी वन ही मोल है यहां पर, इसका भी वन ही मोल है यहां पर, मतलब दोनों इक्वल अमाउंट में है, यानी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पर है। तो यहां पर आपका आंसर क्या हो गया, फोर्थ हो गया। ओके डियर, बात क्लियर हुई। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, देखिए 20 gram of a magnesium carbonate sample decomposes on heating to give carbon dioxide and 8 gram magnesium oxide. ठीक है, तो सबसे पहले हम यहां पर डियर देखो क्या करेंगे, MgCO3 को हीट करते हैं। तो जब इसको हम हीट करेंगे तो ये MgO और CO2 में यहां पर डिसोसिएट हो जाएगा। अब अगर मोलर मास हम इनका निकाल लें तो 24 फॉर Mg given है और 60 ये हो गया, 84 हो गया मोलर मास किसका, मैग्नीशियम कार्बोनेट का, और 24 16 ये आ गया 40 ग्राम्स, तो 40 ग्राम Mg। तो यहां से आप देख लें कि 40 ग्राम्स, 40 ग्राम्स MgO ये हमें मिलता है कितने ग्राम मैग्नीशियम कार्बोनेट के डीकंपोज होने से, 84 ग्राम्स के डीकंपोज होने से। अब डिमांड कितने में है, 8 ग्राम्स में है। ठीक है कि 8 ग्राम हमें क्या मिल रहा है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो ऐसे में 8 ग्राम्स MgO हमें कितने ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट से मिलेगा, 84 अपॉन 40 इंटू 8। और इस तरीके से अगर हम इसे सॉल्व करें तो ये एट फाइव जा हो गया, 5 से इसको डिवाइड करें तो 16 पॉइंट यहां पर 5 ग्राम्स हमें मिल जाएगा। बात क्लियर। तो जो हमने सैंपल लिया है 20 ग्राम का, 20 ग्राम का सैंपल है, इसमें मैग्नीशियम कार्बोनेट केवल कितना है, 16.5 ग्राम। अब फर्दर अगर हम इसे सॉल्व करना चाहते हैं, परसेंटेज प्योरिटी लाना चाहते हैं, तो परसेंटेज प्योरिटी डियर कितनी हो जाएगी, 16.5 डिवाइडेड बाई 20 जो सैंपल का वेट है इंटू 100 और इसे सॉल्व करेंगे तो ये 84% आ जाएगा, जो कि हमारा आंसर होगा। ये भाई देखिए 5 हो गया, 5 से इधर मल्टीप्लाई करोगे 84 आ जाएगा, यानी करेक्ट आंसर इज 4। ओके, क्लियर हुआ भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए भाई, आ compound H two X with molar weight 80 gram है और यहां पर कहा गया कि डेंसिटी 0.4 है। एक आपको यहां पर कंडीशन दी है कि assuming no change in volume upon dissolution, यानी जब सॉल्यूट को सॉल्वेंट में डिसॉल्व करते हैं तो वॉल्यूम किसी तरीके से चेंज नहीं होता। इसका मतलब ये हुआ कि वॉल्यूम ऑफ जो सॉल्यूशन है वो वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट के इक्वल लिया जाएगा, यानी यहां सॉल्वेंट और सॉल्यूशन के वॉल्यूम में कोई डिफरेंस नहीं है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब मोलैरिटी कितनी दी गई है भाई आपको, मोलैरिटी यहां पर कैपिटल एम दी गई है 3.2 पर लीटर है। इसका मतलब यही क्या बन जाएगा, नंबर ऑफ मोल्स बन जाएंगे भाई सॉल्यूट के। तो number of moles of solute यानी विलेय के मोलों की संख्या यहां पर कितनी हो गई, 3.2। अब अगर हम डेंसिटी दी गई है 0.4 ग्राम पर एमएल यहां पर देखिए कहा गया है, तो इसके हिसाब से अगर देखें तो 1 एमएल सोल्यूशन का वेट कितना है, 0.4 ग्राम हो गया। ठीक है, तो अगर हम 1000 एमएल यानी 1 लीटर के लिए ये वेट फाइंड करें तो ये कितना आ जाएगा, 400 ग्राम आ जाएगा, 400 ग्राम्स आ जाएगा, मतलब कितना आ जाएगा, 0.4 किलोग्राम्स हो जाएगा। अब अगर हमें मोलैलिटी निकालनी है तो मोलैलिटी क्या होता है भाई, मोल्स ऑफ सॉल्यूट 3.2 लिख दिया, divided by weight of solvent 0.4 kilogram. Clear. अब इसे हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा डियर, 8। ये हमारा आंसर यानी थर्ड ऑप्शन हमारा क्या हुआ, करेक्ट हुआ। ओके डियर, समझ गए। यहां पर हमने 0.4 किलोग्राम जो वेट लिया है वो इस कंडीशन जो ये लाइन यहां लिखी है इसके अकॉर्डिंग लिया है कि वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन और सॉल्वेंट में कोई चेंज नहीं है। तो यहां पर उम्मीद है आप कंफर्म हो गए होंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए, The uncertainty in measuring the speed of a particle is zero, uncertainty in measuring its position will be. तो बेटा ये आप ओरली भी कर सकते हैं, अकॉर्डिंग टू हाइसेनबर्ग प्रिंसिपल अगर हम देखें तो uncertainty in position into uncertainty in Momentum equal to h upon four pi यहां पर ले सकते हैं, ठीक है। अब जो अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम है ये वेलोसिटी का टर्म है, और वेलोसिटी यहां पर कितनी आपको दी गई है क्वेश्चन में देख सकते हैं, ये जीरो दी गई है। तो ये टर्म हमारा यहां पर भाई कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए delta x is equal to h upon four pi और इनटू ये आ गया डेल्टा पी। अब डेल्टा पी वेलोसिटी का टर्म है तो कंफर्म है कि यहां पर एच अपॉन ये जीरो आ जाएगा, और जब जीरो से हम इसे डिवाइड करेंगे तो बट नेचुरल है हमारा आंसर क्या हुआ भाई, fourth infinity. Okay clear dear. तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए भाई, the ratio of radii of three Bohr orbit each, ये हमें बताना है। तो क्या होगा, आप देखिए रेडियस का रिलेशन क्या है, ये है N square upon Z R, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, एन स्क्वायर के, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके है, जेड के। तो यहां पर बोर ऑर्बिट की बात है, कोई अदर पर्टिकुलर एटम हमें नहीं दिया, हाइड्रोजन मानकर चलेंगे तो हम इसको लिख सकते हैं R directly proportional N square करके, और यहां पर रेडाई आप थ्री बोर रेडियस की बात की गई है तो फर्स्ट रेडियस लेंगे तो वन आ जाएगा, एन की वैल्यू वन, यानी फर्स्ट सेल की बात करें तो यहां पर एन की वैल्यू वन रखेंगे तो आर की वैल्यू वन आ जाएगी। अगर हम सेकेंड ऑर्बिट की बात करें तो टू रखेंगे, ये फोर आ जाएगा। थर्ड की बात करें तो ये नाइन आ जाएगा, यानी रेशियो होगा one is to four is to nine, यानी third option is the correct answer. Okay dear, clear. तो चलिए भाई नेक्स्ट पर चलते हैं। The number of spherical node in four S orbital is क्या होगा। तो आप जानते हैं कि स्फेरिकल नोड निकालने का फॉर्मूला होता है n minus L minus one. N principal quantum number है, एल क्या है भाई इसमें दिगंशी क्वांटम नंबर यानी एजीमुथल क्वांटम नंबर है, तो एन की वैल्यू यहां पर कितनी है फोर, एल एस के लिए एल की वैल्यू फोर एस ऑर्बिटल है, जीरो हो गया तो ये माइनस वन मतलब कितना आ गया भाई थ्री। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया फोर। ओके डियर, तो ये क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए कह रहा है what will be difference in the mass number if the number of neutrons is half and the number of electron doubled in oxygen O eight sixteen में। तो यहां पर आप इसको ऐसे कर सकते हैं कि ये मान लो इनिशियल हमने लिख लिया प्रारंभिक और ये फाइनल यानी अंतिम।
अब यहाँ पर देखिए प्रोटॉन्स की नंबर कितनी होगी भाई, ये एटॉमिक नंबर है 8, तो ये 8 हो गया। न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएँगे यहाँ पर, मास नंबर है हमारा 16, तो न्यूट्रॉन्स भी 8 हो जाएँगे। अब क्वेश्चन कह रहा है कि न्यूट्रॉन्स की नंबर को क्या कर दिया, आधा कर दिया, हाफ कर दिया, 4, ठीक है। प्रोटॉन्स में कोई चेंज नहीं है डियर, ये वही रहेगा। इलेक्ट्रॉन्स की नंबर को घटाने बढ़ाने से कोई कंसिडरेबल चेंज मास पर नहीं पड़ता, इसलिए हम उसको इग्नोर कर देते हैं। तो आइए टोटल यहाँ पर कितनी वैल्यू बन गई, एन प्लस पी यानी मास नंबर की, तो मास नंबर यहाँ पर आ गया हमारा 16, जबकि यहाँ पर मास नंबर हमारा हुआ 12। तो भाई देखिए चेंज यानी डिफरेंस कितने का आ गया भाई, परसेंटेज चेंज हमें निकालना है, तो परसेंटेज डिफरेंस या कहा जाए चेंज जो भी हुआ इन मास नंबर, तो कैसे इसको फाइंड करेंगे, फाइनल माइनस इनिशियल कर देंगे, तो फाइनल है 12, इनिशियल कितना है 16, divided by 16 into 100। Okay dear, तो यहाँ पर देखिए जब हम सॉल्व करेंगे तो ये माइनस में 25% आएगा। इसका मतलब हुआ कि 25% मास नंबर पहले से कम हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है, और इसलिए हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हुआ फर्स्ट। ओके डियर, क्लियर। चलिए नेक्स्ट पर मूव करते हैं। तो यहाँ पर वही देखिए अगला क्वेश्चन है, which of the following graph is incorrect. तो देखिए ये v मतलब वेलोसिटी है, n का मतलब ये नंबर ऑफ शेल है, और इनका क्या रिलेशन है आपने पढ़ा होगा कि जो वेलोसिटी होती है ये directly proportional Z by N ये टर्म है। Z atomic number है, N shell number है। तो अगर हम देखें तो V और N का रिलेशन क्या होगा, इनवर्स रिलेशन होगा, और इनवर्स रिलेशन है तो ये ग्राफ सही है, ठीक है, सही है। इसका मतलब ये हमारा आंसर नहीं हो सकता क्योंकि हमें इनकरेक्ट बताना है। ओके डियर, ये ग्राफ करेक्ट है लेकिन ये हमारा आंसर नहीं है क्योंकि क्वेश्चन की डिमांड इनकरेक्ट की है। दूसरे पर आते हैं V one by N. अब अगर हम यहाँ पर V one by N की बात करते हैं कि हमें किसमें प्लॉटिंग करनी है, वन बाई एन का V के साथ करना है, तो वन बाई एन के साथ ये स्ट्रेट लाइन होगा जो कि बिल्कुल सही है, और इसलिए ये भी हमारा आंसर यहाँ पर नहीं हो सकता। अब अगर हम तीसरे पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं तो भाई देखिए V और Z, V और Z directly proportional है, यानी ये स्ट्रेट लाइन होगा, ये भी करेक्ट आंसर है, मतलब करेक्ट ग्राफ है, लेकिन ये हमारा आंसर नहीं हो सकता अब अगर V और N की हम बात करें जैसा कि फर्स्ट में दिया गया था, तो कंफर्म है कि अगर ये ग्राफ सही है तो ये ग्राफ गलत हो गया और इसलिए ये हमारा करेक्ट आंसर है क्योंकि डिमांड इनकरेक्ट की है। ओके डियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, in how many element does the last electron have the quantum number n is equal to 4 and l is equal to 1। तो यहां पर आप देखें कि अगर n की वैल्यू 4 हमें दी गई है, L की वैल्यू 1 है, इसका मतलब p सबसेल की बात हो रही है। और अगर यहां पर p सबसेल की बात हो रही है तो क्लियर है कि टोटल आंसर हमारा कितना, 6 एलिमेंट्स आएंगे। क्यों? क्योंकि भाई P सबसेल मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेट कर सकती है, 6 इलेक्ट्रॉन अकोमोडेट कर सकती है, तो डिफरेंट 6 एलिमेंट्स यहां पर हो सकते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the potential energy of an electron present in N shell of the Be three plus ion. तो ये देखिए H लाइक स्पीसीज है, हाइड्रोजन की तरह है, मोनो इलेक्ट्रॉनिक है। तो टोटल एनर्जी का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं कि total energy is equal to minus thirteen point six into यहां पर Z square upon N square electron volt per atom होता है। ये हमारे पास रिलेशन है। अब अगर यहां पर वैल्यू हम रख देते हैं तो 13.6 इंटू जेड की बात करें तो बेरिलियम का एटॉमिक नंबर 4 होता है, तो यहां पर हमने 4 का स्क्वायर कर देना है। और दूसरी पॉइंट देखें, एन सेल की बात हो रही है, तो एन सेल की अगर बात करें तो देखिए के एल एम एन यानी फोर्थ सेल की बात हो रही है, ये के एल एम एन यानी फोर्थ सेल की, तो एन की वैल्यू भी 4 स्क्वायर हो गई। इसका मतलब ये कैंसिल हो जाएगा टोटल, हमें total energy minus thirteen point six electron volt मिल रही है। ये टोटल एनर्जी है, ना कि पोटेंशियल। और डिमांड किसकी है? पोटेंशियल एनर्जी की। तो डियर अब आपको समझना है कि पोटेंशियल एनर्जी और टोटल एनर्जी में क्या रिलेशन होता है। Potential energy is equal to 2 into total energy होती है। अब अगर आप ये 13.6 यहां वैल्यू रख देंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर आएगा फोर्थ, यानी आपका करेक्ट आंसर आपको मिल गया। ओके डियर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं।
For hydrogen atom the number of revolution of the electron per second in the orbit of quantum number n is proportional to. तो डियर देखिए, आप ये जानते हैं कि नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन निकालने का फॉर्मूला क्या है, v यानी velocity upon 2 pi r। 2 pi r क्या है, circumference of the circular orbit. तो यहां पर डियर देखिए v upon 2 pi r हो गया। अब अगर हम v की बात करें यहां पर, एंड ध्यान से समझें, v अभी अभी थोड़ी देर पहले पिछले लास्ट क्वेश्चन में आपने देखा है कि ये किस पर डिपेंड करता है, z upon n, ये रिलेशन है। जबकि रेडियस के लिए आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो कि ये किस, क्या रिलेशन इसका होता है भाई, n square upon z। अब अगर हम v की value z by n, r की value n square by z put कर दें तो देखिए number of revolution is equal to हमें डियर क्या मिल जाएगा, ध्यान से समझें, z square upon n cube. Clear? तो अगर n cube मिल रहा है, इसको हम डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में ले जाएंगे तो ये आंसर क्या बन जाएगा, थर्ड यानी n की power minus three. Okay, clear dear? तो चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर। The wavelength of H alpha line of Balmer series is S angstrom. What is the wavelength of H beta line of Balmer series? तो रिडबर्ग इक्वेशन का आप यहां पर यूज कर सकते हैं, one upon lambda is equal to R Z square. ये बात समझ गए भाई, one upon N one square minus one upon N two square का ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। अब अगर यहां पर हम इसको सॉल्व करके देखें इस तरीके से, one upon lambda for alpha line तो आर जेड स्क्वायर। अब यहां पर डियर आप देखें कि बाल्मर सीरीज के लिए जो अल्फा लाइन का मतलब है फर्स्ट लाइन है, और ये कब बनेगी, जब इलेक्ट्रॉन थर्ड शेल से सेकंड शेल में जंप करे, तो यहां पर ये वन बाई फोर हो जाएगा, ये वन बाई नाइन हो जाएगा, यानी एलसीएम अगर हम यहां पर अप्लाई करते हैं तो टोटल फाइव बाई थर्टी सिक्स हो जाएगा, यानी lambda alpha is equal to thirty six. ये आगे चलकर ये टर्म रेशियो लेंगे कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं थर्टी सिक्स बाई फाइव। ओके, तो इसको आप यहां पर ऐसे रहने दें, ये अल्फा लाइन का है। सिमिलरली इसी तरीके से आप अगर बीटा लाइन के लिए निकालते हैं one upon lambda beta line के लिए, तो ये आर जेड स्क्वायर और ये यहां पर क्या बन जाएगा वन अपॉन, देखिए बीटा लाइन कब बनेगी, जब सेकेंड शेल में इलेक्ट्रॉन आए, कहां से, फोर्थ शेल से, तो ये बन जाएगा वन बाई फोर और यहां पर डियर क्या आ जाएगा वन बाई सिक्सटीन। ठीक है, तो अब इसका अगर हम एलसीएम लेकर वैल्यू फाइंड करते हैं तो लेमडा बीटा हमें कितना मिल जाएगा डियर, ये हो जाएगा 12, ठीक है, और 64, तो 64 अपॉन 12, और ये आर जेड स्क्वायर यहाँ भी होगा जो रेशियो लेने पर अभी कैंसिल हो जाएगा तो उसे कैरी फॉरवर्ड करना कंपलसरी नहीं है। Lambda alpha upon lambda beta is equal to value हो गई 36 अपॉन 5 इंटू 12 अपॉन 64। ओके डियर, अब यहाँ पर देखो इसे 4 से डिवाइड कर दें तो ये 3 हो गया और ये हो गया 16। इसको अब हम लिख सकते हैं 3 को इसमें मल्टीप्लाई कर दें 36 में तो वो 108 आ जाएगा, 108 डिवाइडेड बाई ये आ जाएगा 80। और आप जानते हैं कि अल्फ जो वेवलेंथ है अल्फा लाइन की वो आपको कितनी दी है, एक्स एंगस्ट्रॉम, तो आपका आंसर क्या बन जाएगा डियर सेकंड, भाई अल्फा की वैल्यू यहाँ पर ये जो वैल्यू दी है लेमडा अल्फा ये एक्स दिया है, क्रॉस मल्टीप्लाई इसके साथ करोगे ये आंसर हो जाएगा। Okay dear, clear, any doubt here? चलिए अगले क्वेश्चन पर मूव करते हैं। देखिए भाई, equal masses of methane and oxygen are mixed in an empty container at 25, the fraction of the total pressure exerted by oxygen is, तो इक्वल मास है तो यहाँ से मोल्स निकाल लेते हैं। मोल्स ऑफ मीथेन CH4 कितना हो जाएगा डियर, वन अपॉन सिक्सटीन, और अगर हम मोल्स ऑफ ऑक्सीजन O2 निकालते हैं तो वन बाई थर्टी टू, क्योंकि इक्वल मास की बात की गई है तो हमने दोनों के ग्राम वेट कितना कितना कंसीडर कर लिए, वन वन, और ये उनका मोलर मास है। तो अब यहाँ से हम टोटल मोल्स अगर निकालते हैं तो टोटल मोल्स कितना हो जाएगा, one upon sixteen plus one upon thirty two, यानी ये बन जाएगा three upon thirty two. Okay dear, अब हमें यहाँ पर क्या बताना है भाई, मोल फ्रैक्शन निकाल लेते हैं, किसके लिए, ऑक्सीजन के। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर जो पार्शियल प्रेशर फाइंड करना है वो एक्चुअली ऑक्सीजन का। तो O2 अगर हम यहाँ फाइंड करें तो आप देखिए कि ये क्या हो जाएगा, moles of O2 divided by total moles, और इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वन बाई थ्री आएगा। अब हमारे पास फॉर्मूला होता है कि पार्शियल प्रेशर अगर हमें O2 का निकालना है तो mole fraction of O2 into total pressure of mixture रखते हैं। अब टोटल प्रेशर जो भी हो, अगर यहाँ हम वैल्यू रख देते हैं मोल फ्रैक्शन की तो one by three of total pressure ये रिजल्ट आएगा, और इसलिए हमारा आंसर करेक्ट कौन हुआ, थर्ड, मतलब one by three. Okay clear dear. तो चलिए भाई अगले क्वेश्चन पर मूव करते हैं।
देखिए टू गैसेस दी गई हैं ए और बी, सेम वॉल्यूम डिफ्यूज होता है थ्रू, ठीक है, 20 और 10 सेकेंड में, मॉलिक्यूलर मास इतना है, तो हमें बी के लिए मोलर मास फाइंड करना है। तो ग्रेहम्स लॉ को अप्लाई कर सकते हैं, और ग्रेहम्स लॉ को अगर हम अप्लाई करते हैं तो देखिए R one upon R two का मतलब इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं भाई, ए और बी है तो आर ए आर बी, और यहां पर V A upon V V into T B upon T A is equal to molar mass square root कितना हुआ M B upon M A. Okay dear, तो देखिए भाई इन्होंने इक्वल वॉल्यूम की बात की है, देखिए सेम वॉल्यूम, तो ये टर्म मीनिंगलेस हो गया। टीबी कितना है, 10 है, ठीक है भाई, और टीए की बात कितनी है, 20 है। ये स्क्वायर इस पर इधर ले आओ, स्क्वायर लग जाएगा रूट का। एमबी हमें फाइंड करना है डियर, और एमए किसके लिए यहां पर दिया है भाई, एमए देखिए 49 गिवन है, इसको सॉल्व करेंगे तो one by four is equal to आ जाएगा M B upon forty, forty nine, sorry ये 49 है। तो यहां पर अगर हम एम बी फाइंड करना चाहेंगे तो आंसर क्या आएगा, 49 अपॉन 4, और ये आप सॉल्व करेंगे तो 12 फोर जा 48, यानी 12 पॉइंट समथिंग, यानी आंसर आपका हो गया 12.25, correct answer. Okay dear, clear, आगे बढ़े। A real gas obeys ideal gas laws only at, तो डियर ये एक फैक्ट है जो हमें याद रखना चाहिए कि प्रेशर जितना कम होगा और टेम्परेचर जितना अधिक होगा, एक रियल गैस उतना ज्यादा एक्सपेंड होगी और आइडियलिटी के नजदीक पहुंचेगी। तो यहां पर करेक्ट आंसर थर्ड है, आप सभी कंफर्म होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following gas can be most readily liquefied, कौन सी गैस है जो सबसे आसानी से यहां पर लिक्विड में कन्वर्ट हो सकती है, द्रव में हो सकती है। तो देखिए ए की वैल्यू सबके सामने लिखी हुई है और हम आप जानते हैं ए क्या मेजर करता है, strength of intermolecular forces present between gas particles, और ए जितना ज्यादा होगा एक्सटेंट ऑफ लिक्विफैक्शन उतना ज्यादा होगा, उतना इजीली वो लिक्विड में कन्वर्ट होगी, और इसलिए हमारा आंसर क्या हुआ, फर्स्ट हुआ SO2। इसके लिए ए की वैल्यू सबसे ज्यादा है, तो अट्रैक्शन गैस पार्टिकल के बीच सबसे ज्यादा होगा और सबसे आसानी से इसे लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके डियर, आगे बढ़ते हैं।
47 में देखिए 50 ml hydrogen diffuse हो रही है एक स्मॉल होल से 20 मिनट्स में, और टाइम हमें बताना है 40 ml oxygen के लिए। तो जैसा अभी एक पिछले क्वेश्चन में हम लोगों ने देखा, तो हम यहाँ पर डायरेक्ट लिखते हैं भाई V H two upon V O two into T O two upon T H two is equal to square root M O two upon M H two, Graham's law से। अब यहाँ पर देखिए वॉल्यूम कितना है, 50 दिया है हाइड्रोजन के लिए, ऑक्सीजन के लिए ये 40 गिवन है, और हमें टी ओ टू फाइंड करना है, यानी टी ओ टू निकालना है, जबकि हाइड्रोजन के लिए वैल्यू 20 गिवन है, और यहाँ पर मोलर मास हम रख लें, ये 32 हो गया, ये 2 हो गया। तो फर्दर अगर हम सॉल्व करें इसे, तो भाई देखें ये 0 कैंसिल कर देते हैं, तो यहाँ पर हमें मिला क्या, 5 अपॉन एट्टी, ठीक है, ये टी ओ टू है, 5 into T O two upon eighty is equal to ये हो गया 16, और 16 का रूट लिया, ये 4 हो गया। अब यहाँ से टी ओ टू अगर हम निकालते हैं डियर, तो हमें कितना मिलेगा, 320, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है, अपॉन 5, तो आंसर कितना आएगा, लगभग 64, ये आंसर हमारा हो जाएगा। इतने मिनट यहाँ पर लगेंगे, यानी करेक्ट आंसर हो गया 2। ओके डियर, क्लियर। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एक ग्राफिकल रिलेशन है जो गैस लॉज पर बेस्ड है, और यहाँ पर हमें बताना है कि कौन इनकरेक्ट है। सबसे पहले तो इन चीजों को क्वेश्चन में देख लिया करें कि करेक्ट की डिमांड है कि इनकरेक्ट की डिमांड है। तो देखिए ये टेम्परेचर और प्रेशर का रिलेशन दिया गया है, इसका मतलब ये प्रेशर्स लॉ है, ठीक है, गेलुसैक्स लॉ है। तो यहाँ पर V constant होता है। आप कैसे क्लियर करोगे इसके लिए भाई देखिए हम यहाँ पर यूज करते हैं इस पॉइंट को, तो एक टेम्परेचर को यहाँ पर आप कांस्टेंट बना लें, टेम्परेचर को कांस्टेंट करेंगे, जैसे T constant होगा, यहाँ पर ये बॉयल्स लॉ बन गई। अब कांस्टेंट टेम्परेचर पर देखें, इस रिलेशन के लिए, इस, अ, रिलेशन के लिए प्रेशर मैक्सिमम है, तो इसका मतलब यहाँ वॉल्यूम क्या होगा भाई, यहाँ वॉल्यूम मिनिमम होगा। तो इन्होंने कहा है, एरो ऐसे दिखाई है कि वॉल्यूम इधर क्या हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है, डिक्रीजिंग वॉल्यूम। तो इस तरीके से अगर हम इस पॉइंट को समझने की कोशिश करें तो यहाँ पर हमें रिजल्ट क्या मिलने वाला है कि इनकरेक्ट हमें बताना है। तो ये ग्राफ हमारा करेक्ट है क्योंकि टेम्परेचर कांस्टेंट किया तो यहाँ पर बॉयल्स लॉ आ गई। अब अगर यहाँ प्रेशर मैक्सिमम है तो वॉल्यूम यहाँ पर क्या होगा भाई, मिनिमम की बात यहाँ पर होती है। तो उम्मीद है ये आप क्लियर हो गए होंगे। यहाँ पर देखिए V और T है, तो अगर हम यहाँ पर टेम्परेचर को कांस्टेंट करते हैं तो देखिए इस टेम्परेचर पर भी हमें मैक्सिमम मिल रहा है। मैक्सिमम मिलने का मतलब यहाँ पर क्या कंडीशन बन गई, यहाँ पर जो V है ये चार्ल्स लॉ का कंसेप्ट है, तो चार्ल्स लॉ में क्या कांस्टेंट होता है, प्रेशर। और जब प्रेशर कांस्टेंट होता है तो आप देखिए कि हमने T को कांस्टेंट कर लिया, इस कर्व के लिए, इस रिलेशन के लिए V maximum है, और अगर V maximum है तो बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग हम देखें यहाँ पर P minimum होगा। और इन्होंने कहा कि यहाँ पर क्या हो रहा है, प्रेशर इधर डिक्रीज कर रहा है, जो कि गलत हो गया। अगर V maximum है तो यहाँ पर ये मिनिमम होगा। तो ये हमारा करेक्ट आंसर है। फर्दर अगर आप चेक करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज हमें आंसर यहाँ पर मिल चुका है। देखिए थर्ड में क्या है, ये बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग है और इधर इंक्रीजिंग इन टेम्परेचर की बात कर रहे हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। अगर हम फोर्थ ऑप्शन पर आते हैं तो वन बाई we यानी वी को अगर हम यहाँ पर कांस्टेंट कर लें तो वन बाई वी कांस्टेंट हो गया, और अगर वन बाई वी कांस्टेंट हो गया तो इस रिलेशन के लिए प्रेशर मैक्सिमम है। तो यहाँ पर गेलुसैक्स लॉ के अकॉर्डिंग टेम्परेचर मैक्सिमम हो जाएगा और इधर चलने पर टेम्परेचर घटेगा, मतलब P directly proportional T, तो हम इसे ले सकते हैं। वैसे यहाँ पर अगर टेम्परेचर लिखा होता तो शायद ये ज्यादा बेटर टर्म बनता। तो ओके, क्लियर हो गए, आपका करेक्ट आंसर क्या है, सेकंड है। ओके डियर, तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए आपके सामने यहां पर थोड़ा सा इस चीज को हम क्लियर कर लेते हैं पहले। 49 देखिए, 2 gram of a gas A introduce की गई है। क्वेश्चन आपने पढ़ लिया होगा, आप समझ रहे होंगे इन चीजों को। तो जब केवल 2 ग्राम गैस थी कंटेनर में, उस समय प्रेशर कितना था, 1 एटीएम था। तो यहां पर पी ए की वैल्यू कितनी दी गई है, जब गैस ए वहां पर थी ये 1 एटीएम, ठीक है डियर। और जब एक दूसरी गैस 3 ग्राम यहां पर ऐड कर दी गई तो जो मिक्सचर बना उस मिक्सचर का नेट प्रेशर कितना है, 1.5। तो यहां पर प्रेशर ऑफ मिक्सचर की अगर हम बात करें तो ये 1.5 एटीएम हो गया। इसका मतलब PB pressure developed by gas B कितना हो जाएगा, जब हमने बी का 3 ग्राम ऐड किया तो मिक्सचर का जो प्रेशर है इसमें से हम गैस ए का जो प्रेशर है उसको सब्सट्रैक्ट कर दें, माइनस कर दें, तो ये 0.5 एटीएम आ जाएगा। अब हमसे डिमांड क्या की गई है, देखिए calculate the ratio of pressure of A and B. तो भाई पी ए और बी का अगर हम यहाँ पर डियर रेशियो निकालते हैं तो वन अपॉन पॉइंट फाइव यानी ये टू इज टू वन का रेशियो हमें मिलने वाला है। तो ये फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो गया। ओके डियर, क्लियर हो गया? तो चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। और अगला क्वेश्चन ये है, two bulbs of volume 5 litre, 10 litre और एक 9 एटीएम, 6 एटीएम की यहाँ प्रेशर की बात की गई है। इन्होंने पूछा है कि final pressure in the two bulb क्या होगा जब हम उनको एक, ठीक है, यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं एक नेग्लिजिबल वॉल्यूम के ट्यूब से, यानी नैरो ट्यूब से कनेक्ट कर देते हैं। तो आप इस बात को समझ सकते हैं कि भाई यहाँ पर हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। P final V final is equal Boyle's law को अप्लाई कर सकते हैं, P1 V1 plus P2 V2 की हेल्प से कर सकते हैं। PF हमें फाइंड करना है, VF final volume क्या होगा जब दोनों बल्ब को हम एक नैरो ट्यूब से कनेक्ट करेंगे तो दोनों आपस में जुड़ जाएंगे। जो कनेक्टिंग ट्यूब है उसका वॉल्यूम हमें इग्नोर करना है, तो नेट वॉल्यूम 15 लीटर हो जाएगा। यहां पर हमने 15 ले लिया और P1 कितना है हमारा, देखें भाई 9 और V1 कितना है 5, तो ये 45 हो गया, मल्टीप्लाई कर दिया। P2 कितना है 6 और V2 कितना है 10, तो ये 60 हो गया। तो यहां पर फाइनल प्रेशर हमारा कितना आ गया, 1, इसको ऐड कर लें, 105 डिवाइडेड बाई 15 और ये आ जाएगा 7 एटीएम। तो इस तरीके से यहां पर करेक्ट आंसर कितना हुआ डियर, सेकंड हुआ, यानी 7 एटीएम। तो उम्मीद है आप क्लियर हो गए होंगे, कंफर्म हो गए होंगे और आगे इसी तरीके से हम आपको कोऑपरेट करते रहेंगे। आप CLC के साथ जुड़े रहें। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, धन्यवाद।
ओके बेटा, तो अब अपन बायोलॉजी के सॉल्यूशन पे चलते हैं। ये आपका पार्ट सी है बायोलॉजी। ओके, तो question number first, the character for resistance to antibiotic is controlled by. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पूछा है। प्रतिजैविकों के प्रति प्रतिरोधकता का गुण जो होता है वो कौन नियंत्रित करता है? बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया के अंदर ऐसा कौन है जो प्रतिजैविकों के प्रति प्रतिरोधकता उत्पन्न करता है? तो जो प्रतिजैविक प्रतिरोधक जीन्स होते हैं वो बेटा पाए जाते हैं किसमें? प्लाज्मिड डीएनए में। और जो प्लाज्मिड है उसको अपन बोल देते हैं आर प्लाज्मिड। तो यहां पर अपना आंसर क्या जाएगा? R plasmid, plasmid DNA. Okay, next question, which of the following group of cell organelle is double membranous? Simple question है, इनमें से उन सेल ऑर्गेनल को आपको सेलेक्ट करना है जिनमें डबल मेम्ब्रेन है, बोले तो दोहरी झिल्ली युक्त आवरण पाया जाता है। तो यहां देखें माइटोकॉन्ड्रिया, E R Golgi body. E R Golgi body जो है वो सिंगल मेम्ब्रेनस है, तो ये नहीं होगा। Mitochondria, nucleus, but E R क्या हो गया? Single membranous. Nucleus, E R Golgi body, ये सिंगल मेम्ब्रेनस हो गए। न्यूक्लियस, क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया, ये है डबल मेम्ब्रेनस, तीनों के तीनों। तो आंसर करेंगे fourth. Okay, next question, cell membrane has protein, lipid and carbohydrate. Cell membrane protein, lipid, carbohydrate की बनी होती है। With respect to their mutual proportion which statement is correct. अब पूछा है कि इनका जो अनुपात है उनके अकॉर्डिंग कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। All three are in equal proportion, equal नहीं होते बेटा, प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है, जिसमें प्रोटीन सबसे ज्यादा होता है, फिर लिपिड और कार्बोहाइड्रेट बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं। Lipid are in least amount, गलत हो गया, लीस्ट अमाउंट में कार्बोहाइड्रेट होते हैं। Carbohydrates are in least amount, बिल्कुल सही है। Protein are in least amount गलत हो गया, तो यहाँ इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या होगा? कार्बोहाइड्रेट सबसे कम मात्रा में पाए जाते हैं। Next question, which of the following is not a component of the cell wall in eukaryote. जैसा आप जानते हो बेटा, जो सेल वॉल है वो यूकैरियोट में पाई जाती है, तो सेल वॉल किसकी बनी होती है? तो इसमें आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग जाना है। प्लांट की बात करें तो प्लांट सेल वॉल किसकी बनी होती है? सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन भी होता है। यूकैरियोट की बात करें तो कवक जो है, फंगस, वो भी यूकैरियोट में आते हैं, उनमें सेल वॉल किसकी बनी है? काइटिन की। तो यहां पर सेलुलोज सही है, काइटिन, पेक्टिन। इसने पूछा गया not component of the cell wall in eukaryote, इसका मतलब ये तो कंपोनेंट है काइटिन, पेक्टिन, लेकिन जो म्यूकोपेप्टाइड कॉम्प्लेक्स होता है ये पाया जाता है किसमें? प्रोकैरियोट में, वो भी किसमें? बैक्टीरिया में। जैसे आपने पढ़ा होगा पेप्टिडोग्लाइकेन को क्या कहते हैं? म्यूकोपेप्टाइड कॉम्प्लेक्स। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? थर्ड हो जाएगा। Next question, select the correct option with respect to mitosis. Mitosis के संदर्भ में आपको जो करेक्ट स्टेटमेंट है उसको सेलेक्ट करना है। Chromatid separate but remain in the centre of the cell in anaphase. देखो बेटा, एनाफेज जब आती है तो क्या होगा? एनाफेज के दौरान जो सिस्टर क्रोमेटिड होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं और सेपरेट होके वो अपने अपने पोल की ओर गमन करते हैं। इसने क्या बोला? Chromatid separate but remain in the centre of the cell in anaphase. तो गलत हो गया, सेंटर पे नहीं रहेंगे, वो अपने अपने ध्रुवों की ओर जाएंगे। तो स्टेटमेंट क्या हो गया? ये वाला इनकरेक्ट हो गया। ठीक है, okay. Chromatids start moving towards opposite pole in telophase, ये भी गलत है। जब टीलोफेज आएगी तो टीलोफेज के दौरान जो क्रोमेटिड्स हैं, तो क्रोमोसोम्स हैं, उनका क्या होता है? डी कंडेंसेशन होता है, वो वहीं रहेंगे और उनके चारों ओर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डेवलप हो जाएगी।
Golgi complex and endoplasmic reticulum are still visible at the end of prophase. ये भी गलत हो गया बेटा, क्योंकि जब प्रोफेज आती है तो ईआर गोल्जी बॉडी न्यूक्लियस क्या हो जाते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं, वो दृश्य नहीं होंगे। Chromosome are move to spindle equator and get aligned along metaphasic plate through the spindle fibre to the both pole. बिल्कुल सही है। मेटाफेज में क्या होता है, जो डायाड हैं, जो क्रोमोसोम्स हैं, वो मध्य रेखा पर क्या हो जाते हैं, व्यवस्थित हो जाते हैं। ये तो लिखा है chromosome move to spindle equator, यहां पर आएंगे व्यवस्थित हो गए, और ये दोनों तरफ क्या होंगे, पोल से कनेक्ट होंगे स्पिंडल फाइबर के द्वारा। तो यहां पर जो स्टेटमेंट दिए गए हैं उनमें सही कौन सा है, फोर्थ स्टेटमेंट करेक्ट है।
Hello dear students, myself Bharat Dadhich. देखो अब नेक्स्ट अपन TECNO का जूलॉजी का पेपर सॉल्यूशन करते हैं। चलो देखिए फर्स्ट क्या है यहाँ पर, इसमें पूछा गया बेटा कि first step in digestion of fat is, वसा के पाचन का प्रथम चरण होता है। आपको अच्छी तरह मालूम है बेटा कि इनमें जैसे फैट पार्टिकल्स जो आते हैं तो उनके लिए मेन पार्ट कौन सा होता है, लीवर से आने वाला बाइल जूस, और वो एक क्या करता है, एक इमल्सिफिकेशन करता है, या फिर हम यूं कह सकते हैं वसा का पायसीकरण करता है। तो इसका मतलब वसा के प्रथम चरण में ही, तो इसका मतलब फर्स्ट आंसर ही चला गया बेटा। आपको मालूम होगा कि यहाँ पर एनसीईआरटी से ही है, आपको ये भी मालूम है कि वसा के पाचन का प्रथम चरण क्या होता है। The first step in digestion of fat is emulsification या फिर पायसीकरण, हिंदी में अपन यूं कहते हैं। नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ आया what are the gross calorific value of carbohydrate, protein and fat. ये आपने देखा होगा अगर एनसीईआरटी में आपने पढ़ा है तो डाइजेस्टिव सिस्टम में लास्ट ही लास्ट पैराग्राफ पे आप देखते हैं बेटा, तो वहां पर क्या है कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड वसा के सकल कैलोरीफिक मान का रूप पूछा गया है बेटा। तो इसमें आपको मालूम है, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आप, आपको मालूम है अगर मान लो हम देखें तो 4.1 और इसका आ गया किसका, किलो कैलोरीज अगर अपन देखें तो ये हो गया कार्बोहाइड्रेट। फिर आता है उसके बाद में जैसे मान लो प्रोटीन, तो प्रोटीन का होता है कितना 6.5 कैलोरीज से, और फिर उसके बाद में लिपिड का देखते हैं या फैट का देखते हैं तो इसमें आपको मालूम है बेटा 9.45 किलो कैलोरीज पर ग्राम, ध्यान रखना। तो यहाँ पर आपको मालूम है ये स्पेशली इसमें कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको मालूम है बेटा फर्स्ट ही दिख रहा है। इसमें भी आपके पास देखो फर्स्ट आंसर गया है। नेक्स्ट देखो बेटा, समझ आ गया होगा इसमें। फिर उसके बाद देखो ये पूछ रहा है secretion of saliva can be stimulate by, तो लार का स्रवण उद्दीप्त होता है। मतलब एक हम जानते हैं कि हमारे बक्कल कैविटी के जस्ट आउटसाइड जो तीन पेयर लार होती है, not buccal cavity, buccal cavity के आउटसाइड, बक्कल कैविटी में तो जीरो करेंगे तो यहाँ से जो लार आती है उस लार के बारे में पूछा गया कि कब सेक्रेट होती है यहाँ पर, या स्टिमुलेट, सॉरी, तो यहाँ secretion of the saliva can be stimulate. हम किसी भोजन को देखें तब आ जाता है तो side of the food, smell of food. आपको मालूम है भोजन के गंध से भी आ जाता है। तो आपके सामने ये है, तो आपने देखा होगा प्रैक्टिकली कि जैसे मान लो कोई अपन कोई अब अपना फेवरेट फूड है या मान लो आपने कोई भोजन देख लिया है तो लार आ जाती है, और कोई स्मेल आती है तो भी मालूम चल जाता है कि ये चीज़ बन रही है, तो इससे भी अपने को मालूम चल जाता है। जैसे हलवा बन रहा हो तो फट से मालूम चल जाता है, तो उससे भी क्या है लार आना स्टार्ट हो जाती है। तो इसमें क्या होता है, और फिर देखो presence of food in the oral cavity, इसमें तो कहने की जरूरत नहीं है बेटा, ये तो पक्का ही होना है कि जैसे ही बक्कल कैविटी में आपको मालूम है फूड पार्टिकल्स आप रखते हैं रखते ही वहां से, और तीस परसेंट स्टार्च का जो डाइजेशन होना है तो आपको मालूम है यहाँ से टायलिन एंजाइम जो काम करता है प्लस सलाइवरी ग्लैंड सलाइवा छोड़ती है, तो इसका मतलब तीनों ही सही है, तो इसमें चला गया ऑल ऑफ the above, मतलब ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, इसका मतलब आंसर क्या चला गया बेटा चार। फिर नेक्स्ट देखो यहाँ से, उसके बाद पूछा गया बेटा कि इसमें मैच करना है, तो आपने देखा हम मैच जब भी करवाते हैं तो ध्यान रखें इस तरीके से देखते हैं कि हेपेटिक लूप्स, इसका रिलेशन किससे होता है बेटा, लीवर से, तो गिल्सन कैप्सूल, तो इसका मतलब फर्स्ट में सेकंड ऑप्शन चला गया। फिर कहा क्रेप्ट ऑफ ल्यूबरक्यूहेन, आप जानते हैं बेस ऑफ विलाई के रूप में प्रेजेंट होती है, तो इसका मतलब फर्स्ट चला गया। उसके बाद में स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, जहां आप जानते हो हेपेटोपेंक्रियोटिक डक्ट जो होती है वहां पर इसका रूप आता है, तो इसका मतलब यहाँ आप जानते हैं कि एक जैसे कि क्या चला गया फोर्थ नंबर, और उसके बाद में सिस्टिक डक्ट का रिलेशन गॉल ब्लैडर से, तो आपको मालूम है तीन नंबर, तो आप देखते हैं कि कौन सा मैच कर रहा है, दो एक चार तीन। और बेटा बहुत अच्छी बात तो यह है कि इसमें पहले नंबर पे ही आपको एक दिखाई दे रहा है, तो इसमें भी कोई ज़्यादा जोर लगाने की जरूरत नहीं थी, इससे भी आंसर जा रहा है। देखो हिंदी में क्या है, यकृत पिंड, आपको मालूम है बेटा जैसे ये लीवर है और इसके ऊपर आपको मालूम है यहाँ पर गिल्सन कैप्सूल का कवरिंग होता है जो कि एक कनेक्टिव टिश्यू के रूप में प्रेजेंट है, एनसीईआरटी में साफ लिखा हुआ आपने देखा होगा। उसके बाद में देखो ल्यूबरक्यूहेन की दरारें आपको मालूम है, जैसे इस प्रकार के रूप आप देखते हैं तो यहाँ पर ये क्रेप्ट ऑफ ल्यूबरक्यूहेन के रूप में आप देखते हैं, तो यहाँ पूछा गया कि कहाँ है, तो ये रसांकुर के आधार पर, ये मतलब आपको मालूम है एक विलाई के रूप में है, और विलाई के जस्ट नीचे आप देखते हैं तो यहाँ कौन है, क्रेप्ट ऑफ ल्यूबरक्यूहेन आपको दिखता है, तो इसका मतलब ये इसके साथ मैच हो रहा है। उसके बाद में आपसे ओडाई का इंस्पेक्टर तो आपने देखा होगा, हेपेटोपेंक्रियोटिक डक्ट के रूप में आपने ये चीज़ देखी कि इधर से आपको मालूम है लीवर और इधर से पेंक्रियोटिक पार्ट आपके इंटरेक्ट होता है, इधर से एक एसेंसरी के रूप में होता है, तो यहाँ जो एम्पुला होता है जो यहाँ रिएक्ट करके आपको मालूम है दिख रहा है, तो यहाँ पर जो इंस्पेक्टर प्रेजेंट है या अवरोधनी प्रेजेंट है उसका नाम क्या है, ओडाई की अवरोधनी। और इसी कारण से आपके सामने आ जाता है कि कौन सा, इसे पूछा गया कि इंस्पेक्टर ऑफ ओडाई, तो इसका रिलेशन कहाँ हुआ, इधर से हेपेटो, इधर से इधर कौन सा लगा हेपेटो, और ये हो गया पेंक्रियोटिक, तो डक्ट के रूप में मान लिया जाता है। इस कारण से आप समझ गए होंगे इसका आंसर क्या चला गया बेटा, फर्स्ट। अब उसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट वाला, उसके बाद आपने देखा बेटा कि यहाँ पूछा गया प्रत्येक हंड्रेड रक्त वायु कुपिकाओं के कितनी M L C O two का जो रूप होता है वो एल्वुलस तक पहुंचता है। तो इसको मालूम है every hundred M L of blood transport to the C O two to alveolus. आपको अच्छी तरह मालूम होगा बेटा। आप देखो यहाँ से ये जैसे मान लो हम देखते हैं कि हार्ट चैम्बर है, अब यहाँ से आपको मालूम है कि यहाँ जैसे कि इसमें स्पेशली आपको मालूम है, जैसे मान लो इसको देखो अपन कि इसको यहाँ से इंटरेक्ट करते हैं और उसके बाद आपको मालूम है ये बॉडी पार्ट्स तक जाता है, फिर बॉडी पार्ट्स से आपको मालूम है टिश्यू तक यहाँ तक आता है, फिर आपको मालूम है टिश्यू से वापस तो इधर से सी ओ टू की स्टेप होती है। तो जैसे मान लो ऑक्सीजन यहाँ लंग्स से आपके पास पहुंची यहाँ पर, फिर यहाँ से आपको मालूम है यहाँ से फिर बॉडी पार्ट्स तक, तो ये तो कितनी होती है पाँच एम एल, और यहाँ से जब सी ओ टू आती है तो इतना एन सी ई आर टी की लाइन है यहाँ से चार M L C O two. और यही पूछ रहा है बेटा ये कि यहाँ से every hundred M L of blood transport of C O two to alveolus, मतलब एयर सेक में या लंग्स में तो चार एम एल, तो इसमें चार एम एल वाला ऑप्शन कौन सा है बेटा तीन, तो इसमें आंसर कौन सा चला गया थ्री आंसर आ जाता है। ये भी आपको अच्छी तरह मालूम चल गया होगा और एनसीईआरटी के पैराग्राफ से है बेटा। नेक्स्ट देखो यहाँ पूछा गया which is common passage for the food and air. इसमें पूछा गया है कि कौन सा ऐसा है जो एक कॉमन जो है उबेनिस्ट मार्ग है जो क्या करता है फूड पाइप और विंड पाइप को यहाँ से एक तरह से कॉमन पास। देखो कैसे बेटा, यहाँ से होता है ये फेरिंग्स, और अब देखो इधर से ये फेरिंग्स से एक तरफ तो इधर खाना जा रहा है। अब आप जानते हो कि जैसे मान लो खाने वाले पार्ट को अपन यहाँ क्या कहेंगे, तो इसको बोलते हैं अपन क्या गुलेट, और ये वाला पार्ट कौन सा हुआ इसका, जैसे मान लो इस वाले की बात करें तो ये वाला पार्ट कौन सा हो गया एपी ग्लोटिस या ग्लोटिस जो आप बोलते हैं, तो ग्लोटिस हो गया। और ग्लोटिस से और यहाँ आप जानते हैं इसके ऊपर ये फ्लिप पार्ट के रूप में एपीग्लोटिस ट्रैफिक पुलिस के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर आपको मालूम है कि ये जो पार्ट है तो ये कौन सा हुआ, तो एज ए फेरिंग्स हुआ, क्योंकि यहाँ पर आपको मालूम है फूड और एयर की स्टेप दोनों स्टेप होती है कॉमन। इसी ने पूछा है कि कॉमन पासेज जो है फूड और एयर का कौन सा है, तो बेटा फेरिंग्स हो गया, तो इसमें फेरिंग्स ऑप्शन कौन सा है, इसे ग्रसनी बोलते हैं हिंदी में और इंग्लिश में फेरिंग्स, तो इसका मतलब इसका आंसर तीन चला गया, इसका मतलब ये भी आपका सही हुआ होगा। फिर देखो नेक्स्ट बेटा, यहाँ से आपने पूछा गया कि mark the true statement among the following with the reference to normal breathing, कि सामान्य श्वसन के संदर्भ में uh, कौन सा कथन सही है। बेटा जब भी इस टाइप के प्रश्न एग्जाम में आते हैं तो uh, आपको मालूम है कि करेक्ट या ट्रू पे आपने किया तो कितने इसमें सही हैं या कौन सा इसमें सही है वो देखा जाता है। तो पहला क्या है कि जैसे कि इंस्पायरेशन is passive process, आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा कि जब हम श्वास लेते हैं तो आपको मालूम है, जैसे मान लो यहाँ पर मान लो अपने पास श्वास एक ऐसी स्टेप है, नॉर्मल एक ऐसी कंडीशन है। अब जब श्वास लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एज ए फ्लैट, क्योंकि हवा अंदर आ रही है, और इस दौरान आपको मालूम है एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स प्लस फेनरिक मसल्स या डायफ्रामिक मसल्स जो होती है, रेडियल मसल्स, तो इनमें क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो आपको मालूम है जैसे डायफ्राम में जैसे कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो सबसे पहले क्या होता है, जैसे कि एंट्रोवेंट्रिकल एक्सेस पर वहाँ, वहाँ पार्ट, पार्ट के रूप में रिएक्शन होगा, और दूसरा कौन सा है, डोर्सो वेंट्रल पार्ट पर थोरेकिक कैविटी का वॉल्यूम जो है वो बढ़ेगा, तो वॉल्यूम बढ़ता है तो आपको मालूम है यहाँ क्या हो जाता है, तो इसका मतलब पी, आपको ये भी मालूम है कि जब प्रेशर बढ़ता है तो वॉल्यूम घटता है, और वॉल्यूम बढ़ता है तो प्रेशर घटता है, तो इसका मतलब एक्टिव प्रोसेस के रूप में काम करता है। तो ये पहला ऑप्शन तो आपके सामने क्या हुआ, यहाँ से आप जानते हैं बेटा कि ये तो गलत हो गया कि inspiration is the passive process where the inactive process के रूप में, तो यहाँ पर इसका मतलब एक तरह से एक्टिव प्रोसेस, लेकिन यहाँ पहला है ना ये कि पैसिव, इसका मतलब ये गलत हो गया। फिर inspiration is the active process, बिल्कुल यहाँ तक सही है, where the normal expiration the passive, देखो क्या कह रहा है, inspiration is the active process, इसका मतलब ये बिल्कुल सही हुआ, एंड प्रोसेस वेयर the क्या normal expiration is the passive, बिल्कुल आपको ये सही मानना है। फिर भी आगे देख लेते हैं क्या है, inspiration and expiration is the active process, दोनों नहीं है। फिर inspiration and expiration the passive दोनों नहीं है। इनमें से क्या होता है बेटा, एक एक्टिव प्रोसेस होता है और एक पैसिव प्रोसेस होता है, और आपको मालूम है ऐसा आंसर केवल दो में ही जा रहा है। अंतः श्वसन एक सक्रिय प्रक्रिया तथा सामान्य उत्सर्जन की एक निष्क्रिय प्रक्रिया रूप में जाना जाता है, तो आंसर कौन सा चला गया बेटा इसका, दो चला जाता है। अब उसके बाद देखो नेक्स्ट यहाँ से बेटा ये अब नेक्स्ट वाला देखते हैं। अब देखो इसमें क्या था, बहुत ही शानदार है। A child was born alive but was killed by a man. The told the mother later was stillborn. The mother doubt his statement and case was reported police. Postmortem report confirmed that it was stillbirth. The test formed by the medical expert was taking a piece of lungs and putting in the water where it. कितना शानदार है कि इसमें पूछा गया पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कि बच्चा किस रूप से पैदा हुआ है। आप अच्छी तरह जान रहे हो कि वो मरा हुआ है या जिंदा है, और रिपोर्ट हमेशा पोस्टमार्टम की मानी जाएगी बेटा मेडिकल में। तो आप जानते हो कि आपने थ्री इडियट पिक्चर देखी होगी, तो उसमें आपने देखा होगा कि जब बच्चे की डिलीवरी होती है तो उसमें उसको रुलाया जाता है, वो इसीलिए कि पहले लंग्स काम नहीं कर रहे हैं और बाद में लंग्स अगर एक बार भी काम कर जाता है तो इसका मतलब एयर अंदर चली जाती है, और लंग्स से पोर्स में आपको मालूम है एयर सेक में वायु बढ़ जाएगी, वायु बढ़ते ही अगर पानी में अगर पुट करेंगे तो वो तैरने लग जाएगा। अब देखो इसमें क्या पूछा गया कि एक शिशु का जन्म जीवित अवस्था में हुआ है, परंतु एक व्यक्ति की हत्या कर दी, उसके बाद माता को बताया कि शिशु का मृत अवस्था में जन्म हुआ था, माता उसके कथन पर शक हुआ था, पुलिस के आ, क्या हुआ उसने एफआईआर लॉन्च करवाई या फिर पुलिस के प्रकरण पर दर्ज करवाया, और आप जानते हैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह सिद्ध हुआ क्या कि यहाँ से शिशु मृत अवस्था में ही जन्म हुआ है। इसका मतलब ये है मेन, मतलब इसकी रिपोर्ट ये है कि इसमें से आपको देखना है, और चिकित्सक विशेषज्ञ द्वारा इसके फेफड़ों का एक भाग जल में डाला गया, तब ये रिपोर्ट आई। और क्या आया कि जैसे मान लो यहाँ पर ये वाटर है और इसमें इस लंग्स के पीस को डाला गया तो ये वेट बॉटम पे ही क्या हो जाएगा, यहाँ बैठ जाएगा, तो आधार तल में बैठ जाता है क्योंकि हवा अंदर गई ही नहीं है। इसका मतलब ये हुआ बेटा कि यहाँ से सेकंड आंसर की सेटल्ड एट the bottom, ठीक है ना। ये एक तरह से वहीं से ही है, लेकिन थोड़ा एक कॉन्सेप्ट बेस पे बनाया गया है और नॉलेज भी होना जरूरी होता है। फिर नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ से आया कि choose the combination of a condition of the tissue the would influence the most rapid acid to the oxyhemoglobin. देखो उत्तकों की ये अवस्था युग्म को पहचानो कि ऑक्सीहीमोग्लोबिन वियोजन बहुत तेजी से हुआ है। आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा, ये बोर इफेक्ट वाला आपने पैराग्राफ पढ़ा, उसमें देखा आपने कि एक सिग्मोइड कर्व बनता है। अगर वो राइट साइड शिफ्ट होता है, क्योंकि आप जानते हैं यहाँ पर ये राइट स्टेप होगी, ये लेफ्ट साइड, और राइट साइड शिफ्ट होने का मतलब है कि जैसे बोहर इफेक्ट का रूप दर्शाना, और उसमें क्या होता है, इंक्रीजिंग ऑफ द CO2, उसके अलावा टेम्परेचर का बढ़ना, हाइड्रोजन प्रेशर का इंक्रीज होना, एसिडिटी की स्टेप आना, ये सारे करेक्टर है। तो इसका मतलब दो करेक्टर दिए हैं, और ऑक्सीजन का यहाँ पर क्या होना, पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 यहाँ से क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 क्या हो गया, यहाँ डिक्रीज हो जाएगा। PO2 है वो तो डिक्रीज हो गया, और बाकी यहाँ PCO2 है वो इंक्रीज हो गया है, टेम्परेचर है वो भी यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा, इंक्रीज हो रहा है। अब देखो ये भी एक तरह से माइंड में आपको पूरा आता था, और उसमें आपने देखा कि यूने भी किया भी है इसको, देखो तो आपने देखा इसमें कि इसमें क्या कहना चाह रहा है, दो पॉइंट ले लो। देखो एक तो ये वाला टेम्परेचर और ये कार्बन डाइऑक्साइड, अब ये दोनों तो क्या है, इंक्रीज होनी है बेटा, और ऑक्सीजन क्या होनी है, डिक्रीज होनी है। तो इसमें देखो यहाँ पर देखो इस ऑक्सीजन को इंक्रीज कर रखा है, तो इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता। यहाँ देखो फिर एक को इंक्रीज एक को, तो इसका मतलब ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पर केवल एक को इंक्रीज कर रखा है, दूसरे को नहीं कर रखा है, मतलब तापमान को, तो ऐसा नहीं हो सकता। अब तुम्हारे पास बचा कौन सा, एक, तो इसका मतलब ये तो कौन सा हो गया बेटा कि यहाँ पर आपको मालूम है टेम्परेचर है, और टेम्परेचर क्या हो गया यहाँ इंक्रीज हो गया, प्लस ये CO2 है, ये CO2 भी क्या है, इंक्रीज है, और ये सी, यहाँ O2 क्या है, बिल्कुल कम है। तो इसका मतलब ये यही तो है फैक्टर, कि कौन कौन से फैक्टर है कि जो इस प्रकार के मैकेनिज्म में हेल्प करते हैं। तो आपको मालूम है CO2, temperature, hydrogen, उसका आयंस का, कार्बन डाइऑक्साइड के partial pressure of CO2, partial pressure of O2, ये सब चीज़ देखी जाती है। तो इसमें दो ही पॉइंट लिए थे और इसके आधार पे आपके पास बचा ही एक ही है बेटा, क्योंकि इसमें टेम्परेचर क्या हो रहा है, इसमें देखो टेम्परेचर के लिए आपने देखा साइन कौन सा है, ये वाला, CO2 के लिए साइन कौन सा है, ये वाला, और O2 के लिए एक तरह से ऑब्लिक स्टेप में है तो ये वाला। तो इसमें क्या क्या बढ़ गया, देखो टेम्परेचर बढ़ गया एक तो, और एक दूसरा कौन का बढ़ गया, CO2 बढ़ गया, तो इसका मतलब पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 बढ़ गया और टेम्परेचर बढ़ गया, तो बचा क्या यहाँ पर, O2 कम हो गया है यहाँ डिक्रीज, तो इसका मतलब फर्स्ट आंसर चला जाता है। बहुत ही शानदार तरीके से आपको मालूम है, और अगर जिसने किया उसको मजा भी आया होगा इसमें कि वास्तव में यार कि कितना तरीके से प्रश्न बन सकता है। और ये देखो हम तैयारी किसकी करने जा रहे हैं बेटा, कि भाई आप एक रेपुटेड इस दुनिया का सबसे अच्छा व्यक्ति जो डॉक्टर, जिसको एक भगवान का दर्जा दिया जा रहा है, और उसके बारे में आप जान रहे हो कि उसका एग्जाम लग रहा है, तो थोड़ा एक कॉन्सेप्ट तो आता ही है, और उसके आधार पे ही बच्चे सेलेक्ट होते हैं, क्योंकि आपको मालूम है बीस बीस पच्चीस लाख स्टूडेंट बैठेंगे, उसके बाद में से उसमें से दो लाख स्टूडेंट में आपस में कंपटीशन होगा और फिर उनमें से सीटें गवर्नमेंट सीट पर आपको मालूम है कितनी होगी। तो आप सोचो कि इस टाइप से ही छटनी होती है। इतना इजी था। मैं सीधा अगर मान लो ये प्रश्न इस प्रकार से बताता, ये ये पूछा जाता कि कौन कौन से फैक्टर हैं जो कि यहाँ डिसएसोसिएट में हेल्प कर रहे हैं या ऑक्सीहीमोग्लोबिन को डिसोसिएट कर रहे हैं, तो फट से बच्चे का क्या है वो उसको तुरंत कर देता है। तो बहुत तरीके से आप सोच के इसको किया होगा। फिर उसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट, अब इसमें पूछा कार्डियक आउटपुट is, मतलब हृदय का क्या होता है। अब आपको मालूम है जैसे मान लो ये हार्ट है और हार्ट में आपको मालूम है कि यहाँ से जैसे कार्डियक आउटपुट हो रहा है, क्योंकि हम जानते हैं कार्डियक आउटपुट इक्वल क्या होता है, हार्ट रेट इनटू, यहाँ आपने देखा, यहाँ पर आपने देखा बेटा कि हार्ट रेट आपके पास आई इनटू कार्डियक, यहाँ से क्या आएगा स्ट्रोक वॉल्यूम। अब आप जानते हैं कि नॉर्मल कितनी होती है 72 और स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है 70, तो आपको मालूम है एम एल है तो कितना हो गया लगभग पाँच हज़ार चालीस एम एल के आसपास, और लीटर में ले तो लगभग पाँच लीटर के आसपास। तो इस प्रकार से हम देखते हैं। और ये कार्डियक आउटपुट क्या होता है कि बॉडी पार्ट्स को आपको मालूम है कि यहाँ से ब्लड का मिलना होता है, तो प्रत्येक नीले द्वारा प्रति मिनट पंप किया गया रक्त। देखो पहला ऑप्शन ही सही है, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। Volume of the blood pump out by the each ventricles per minute, इसका मतलब इसका फर्स्ट आंसर चला जाता है। ये न्यूमेरिकल किसी टाइप से आ जाता है। अभी जैसे आपने देखा इससे पहले वाला कि एक किस प्रकार से कॉन्सेप्ट बनाया था, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन थे, तो इसी प्रकार कई बार पूछ लिया जाता है कि इतना स्ट्रोक वॉल्यूम है और ए, ए, उसकी हार्ट रेट निकालो, इतना उसका सी यू. अब जैसे मान लो आपसे कह देवे कि सी यू कितना है यहाँ, लगभग आपसे पाँच हज़ार बताया, और यहाँ से आपसे कहा कि स्ट्रोक वॉल्यूम आपके पास कितना है पचास, तो आपको पूछा गया कितना आया हंड्रेड। ये देखो दो हज़ार इक्कीस में आया हुआ NEET का पेपर है, ऐसे प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो इस अपने यहाँ पर डायरेक्ट पूछ लिया, लेकिन नॉलेज पूरा होना जरूरी था। प्रत्येक नीले द्वारा प्रति मिनट पंप किए गए रक्त का आयतन, तो आपको मालूम है volume of the blood pumped out by the क्या होगा ईच वेंट्रिकल्स, तो इसका मतलब फर्स्ट आंसर चला जाता है। अब देखो नेक्स्ट बेटा आपके सामने आया कौन सा सही है। अब हम जानते हैं बेटा कि ब्लड जब पंप पड़ते हैं तो ब्लड में क्या होता है बेटा, ब्लड में होता है प्लाज्मा प्लस, प्लाज्मा कितनी होगी 55% बेटा। उसके बाद में दूसरा कौन सा होता है ब्लड कार्पल्सेस। ब्लड कार्पल्सेस में कौन सा हो गया, ये ब्लड सेल्स में देखो आरबीसी हो गया प्लस डब्ल्यूबीसी हो गया प्लस प्लेटलेट्स हो गए। तो इसका मतलब इस ऑप्शन में आपको मालूम है ऐसा दिख रहा है क्या कि वहां पर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स वाली स्टेप ये तो कितनी होती है 45% और ये हो गया कितना 55%। तो देखो ब्लड बराबर क्या है, तो ब्लड तो ये हो ही गया आपने, तो रक्त बराबर, तो ब्लड बराबर plasma plus RBC WBC and blood platelets. इसका मतलब फर्स्ट ही आंसर चला गया, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। हाँ इसमें दे रखा है दोनों फर्स्ट एंड सेकंड, तो इसका मतलब आगे और देखते हैं। सेकंड में क्या है, प्लाज्मा बराबर ब्लड माइनस से क्या, यहां से क्या लसिका। तो ऐसा हो नहीं सकता कि लिम्फ वहां पर, यहां से देखो भाई प्लाज्मा पूछा गया, तो ऐसा भाई प्लाज्मा भी एक पूरा का पूरा पार्ट है तो आपको मालूम है इसमें प्लाज्मा में आपको मालूम है कि एल्बुमिन है, ग्लोबिन है, या फिर इसमें आपको मालूम है फाइब्रिनोजन है, 90 से 92% कितना है, यहाँ एच टू है, तो ऐसा तो कुछ है ही नहीं, वहाँ डब्ल्यू बी सी को निकाल दिया जाए तो इसका मतलब यहाँ आपको मालूम है कि ये भी आपके सामने गलत हो रहा है, तो इसका मतलब ये भी नहीं है, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आपके पास फर्स्ट आंसर चला जाता है। ये भी आपकी समझ में आया हो और ईजी है, आपने कर लिया होगा इसको। देखो बेटा नेक्स्ट क्या होता है, इसमें से आपके सामने आया which of the following sequence is the truly systemic circulation. बेटा जैसे मान लो आपको मालूम है ये हार्ट है, अब इस हार्ट से क्या होता है, जैसे मान लो यहाँ पर इंफीरियर वेना केवा और सुपीरियर वेना केवा के रूप में आपने देखा ब्लड यहाँ चल रहा होता है, और यहाँ से ये राइट से इस राइट we में आता है, यहाँ से कहाँ जाता है, लंग्स के पास जाता है, और लंग्स से ब्लड कहाँ आ रहा होता है आपको मालूम है, इस राइट यहाँ से लेफ्ट ए से लेफ्ट बी वाले सर्कुलेशन में चला जाता है, जिससे यहाँ वाला पॉइंट यहाँ से फिर होता हुआ ब्लड कहाँ चला जाता है, बॉडी पार्ट्स और टिश्यू तक चला जाता है। अब आपको मालूम है ये एरोटा वाला स्ट्रक्चर था जिसके आधार पे ये चला गया, फिर एरोटा से आपको मालूम ब्लड बॉडी से ये वेंस में सुपीरियर वेना के बाद इंफीरियर वेना के बाद की बात कर रहा था, यहाँ जाता है। तो इसका मतलब यहाँ अगर पल्मोनरी सर्कुलेशन हुआ तो ये तो पल्मोनरी सर्कुलेशन कह रहा है, और ये कौन सा हो गया, सिस्टमिक सर्कुलेशन। तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे हम, लेफ्ट वेंट्रिकल से स्टार्ट करेंगे। अब आपको मालूम है लेफ्ट वेंट्रिकल यहाँ आपके पास ऑप्शन आ ही नहीं रहा है, तो इस दौरान क्या करेंगे, लेफ्ट ए से स्टार्ट कर देते हैं अपन। तो देखो घुमा दिया थोड़ा सा, तो लेफ्ट से ऑरिकुलर से लेफ्ट वेंट्रिकल में आ गया, फिर एरोटा में आ गया, फिर एरोटा से आर्टरीज में कन्वर्ट हो गया, फिर टिश्यू में आ गया, टिश्यू के बाद आपको मालूम है वेन सुपीरियर वेना के बाद राइट एट्रियम में आ गया। देखो आपको मालूम चल गया कि इस प्रकार से, क्योंकि यहाँ डायग्राम से अपने को मालूम चल रहा था इसलिए डायरेक्ट अपन ने यही देखा और यहाँ से आंसर आ रहा है, इसका मतलब फोर्थ आंसर चला जाता है। फिर नेक्स्ट देखते हैं बेटा, यहाँ आपने देखा match the following, column first को कॉलम सेकंड से मैच करवाना था। आप अच्छी तरह जानते हो फाइब्रिनोजन जो होता है वो ब्लड क्लोटिंग के लिए होता है, तो पहला ही है क्लोटिंग के सामने, तो फर्स्ट ए के सामने फर्स्ट आ गया। फिर ग्लोबिन, तो आपको मालूम है ये डिफेंस ऑफ मैकेनिज्म में, तो ये भी आपको मालूम है एनसीईआरटी की लाइन है। और एल्बुमिन ऑस्मोटिक बैलेंस करने में हेल्प करती है, तो तीन नंबर, तो एक दो तीन, एबीसी में एक दो तीन, देखो ये गलत हो गया, इसके का ये भी गलत है और ये भी गलत है, तो आपके पास बचा ही एक है, एक दो तीन, तो इसका मतलब आपको मैच करवाने वाले में सामने ही लिख के हम आंसर निकालते हैं। तो इसमें देखो सामने फाइब्रिनोजन एक थक्का बनाने वाला है, दूसरा ग्लोबिन ये एक तरह से सुरक्षात्मक क्रियाविधि के रूप में होता है, एल्बुमिन होता है वो परासरण के रूप में काम करता है। मतलब हम ऐसे याद कर सकते हैं कि जैसे मान लो ए ओ, उसके बाद ए और ओ, फिर उसके बाद में जी और आई बोल दो या डी बोल दो, और एफ के सामने सी, तो इसका मतलब ए में मतलब एल्बुमिन करती है ऑस्मोलिटी में, जी करती है एल्बुमिन से, और फाइब्रिनोजन करती है क्लोटिंग में। तो आंसर कौन सा चला गया आपके पास बेटा, फोर्थ ही जाता है। अब देखो इसमें नेक्स्ट कौन सा है, और फोर्थ आंसर चला जाता है। तो इसके बाद नेक्स्ट देखो, यहाँ से फिर से पूछा गया कि match of the heart with the circulation structure column two, मतलब वही बात है, कॉलम फर्स्ट से कॉलम सेकंड को मैच करवाना है। आपको मालूम है ये सारा हार्ट से और हार्ट के पार्ट से सिस्टम बनाया गया। बेटा मान लो ये हार्ट है, अब हार्ट में ये पूछ रहा है कहाँ से कहाँ को ब्लड आ रहा है या किसका रिलेशन किससे हो रहा है। भाई हृदय का क्षेत्र, अब हृदय के क्षेत्र में कौन सा है, ये राइट ए है बेटा, ये राइट आपको मालूम है वी है, ये लेफ्ट ए है और ये लेफ्ट वी है। आपको मालूम चल गया, आपको मालूम चला क्योंकि इस साइड वाले लेफ्ट होते हैं, इस साइड वाले राइट होते हैं, ऊपर वाले ए होते हैं, नीचे वाले वेंट्रिकल होते हैं और ऊपर वाले एट्रियल होते हैं। अब वो पूछ रहा है कि हृदय क्षेत्र जिससे रक्त प्राप्त होता है, देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, प्राप्त होता है, मतलब रिसीविंग जो पार्ट है वो ढूंढना है। अब आपको मालूम है थोड़ी देर पहले अपन ने बात की थी कि राइट ए जो है, इसमें पूछा ना राइट ए में ब्लड कहाँ से आएगा, तो आपको मालूम है मैंने अभी हाल ही में कहा था कि यहाँ से जैसे मान लो ब्लड है तो सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा से ब्लड आपके पास आ रहा है। इसका मतलब आप समझ गए ये डायरेक्ट कह रहा है वेना कावा का रूप में आपके पास वेना कावा के रूप में यहाँ आपको पास मिल रहा है, तो महासीरा बोल सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पर राइट ए में आपके पास क्या आ जाता है, सेकंड नंबर आ जाता है। पहला ऑप्शन मिल गया। ऐसे प्रश्नों को इस प्रकार से ही करना पड़ता है, बहुत इजी होता है, सिस्टमेटिक होता है, थोड़ा सा ध्यान दिया जाए भाई, थोड़ा सा हार्ट का स्ट्रक्चर है, अपने को पूरा बनाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल एक सिस्टमेटिक मैनर से अपने को मालूम है कि इस प्रकार से अपना खुद का डायग्राम बना के हम आराम से समझा सकते हैं और बच्चा रिलैक्स भी महसूस करता है कि हाँ मेरा आंसर कॉन्फिडेंस वही मालूम चल जाता है, सही है। अब देखो दूसरा, राइट वी यहाँ पर आ रहा है, राइट वी, तो बेटा देखो राइट वी, अब यहाँ से ब्लड कहाँ आया, राइट ए से आया। अब राइट ए से आया है तो राइट ए कहाँ आ रहा है, तीन नंबर पे आ रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर कौन सा आ गया, थर्ड। फिर उसके बाद में लेफ्ट ए, अब लेफ्ट ए में कहाँ से आया, आपको मालूम है लंग्स से आ रहा है, तो पल्मोनरी वेन जो कि अपवाद है, एक्सेप्शन है, इसमें ब्लड क्या आता है, प्योर ब्लड, यही तो वेन है जिसमें प्योर ब्लड आ रहा है, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्योंकि लंग्स से रिएक्शन होगा तो इसका मतलब चार नंबर यहाँ आपके पास ये आ जाता है। फिर क्या पूछा, लेफ्ट वी, तो यहाँ से राइट ए, राइट ए से लेफ्ट, लेफ्ट ए से लेफ्ट we में आ रहा है, तो इसका बच्चा तुम्हारे पास एक ही था, तो इसका मतलब दो तीन चार एक किस में आ रहा है, तो देखो दो तीन चार एक फर्स्ट में ही आ जाता है। इसका आंसर कौन सा चला गया बेटा, फर्स्ट ही चला जाता है। ऐसे प्रश्नों को इस तरीके से ही करना पड़ता है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ आया बेटा, बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये, even in a total darkness the gymnast can be balanced his body up upside down, what is the reason for. पूर्ण अंधेरे में भी एक जिम्नास्टिक अपने शरीर का एक उल्टा करके संतुलित करता है, इसका कारण क्या है? आप बेटा अच्छी तरह जानते हैं कि हमारा जो ईयर होता है उसका काम सुनना नहीं होता है, वास्तव में देखा जाए तो प्राइमरी फंक्शन इसका होता है बॉडी का बैलेंस। कान हमेशा बॉडी का बैलेंस बनाता है, ना कि सुनने में मदद करता है। और हम क्या सोचते हैं, सुनने में मदद कर रहा है। जिसके कान में दर्द हो रहा हो, चक्कर आ रहे हो, है ना, तो वीकनेस नहीं, कई बार कान के डिफेक्ट के कारण भी बैठा व्यक्ति उसमें चक्कर आ रहे हैं, लेटा उस दौरान चक्कर आ रहे हैं, तो लोग सोचते हैं वीकनेस आ गई या बीपी डाउन हो गया। नहीं, कान का नाम भी मालूम है आपको, इसका नाम है स्टेटो एकॉस्टिक। इसका मतलब कान का काम, स्टेटो मतलब क्या होता है, बैलेंस, और एकॉस्टिक मतलब होता है हियरिंग। बाद में सुनना, तो पहले बैलेंस बनाना है। और बैलेंस में आपको मालूम है कौन सा एपरेटर होता है, वेस्टिब्यूलर एपरेटर। एनसीईआरटी की लाइनें हैं, आप अच्छी तरह जानते हैं, और इसीलिए ऐसे प्रश्न इसलिए बनते हैं कि वहां अच्छी तरह एग्जामिनर ऐसे प्रश्न बना देता है कि छटनी हो जाती है, क्योंकि आधे से ज्यादा बच्चे उसमें बैठने वाले ये होते हैं कि कान का काम तो है सुनना, और दुनिया जानती ही है, लेकिन मेन काम है कौन सा, स्टेटो, और इसीलिए तो डॉक्टर बनाया जा रहा है तुम्हें। तो आंसर कौन सा चला गया, फर्स्ट वेस्टिब्यूलर एपरेटर। बहुत शानदार प्रश्न है और नॉलेजेबल है, ध्यान रखें। अब देखो नेक्स्ट, यहां से बेटा अपने को मालूम चला है कि what is where the multipolar neurons are found. आप अच्छी तरह जानते हैं एनसीईआरटी में देखो, आपने देखा ए पोलर होता है जिसमें आपने हाइड्रा का एग्जांपल पढ़ रखा है, फिर होता है यूनिपोलर जिसमें आप जानते हो एम्ब्रायो का एग्जांपल दे रखा है, फिर आपका बात है बाइपोलर जिसमें आप रेटिना ऑफ आईज है या ऑल्फैक्टरी लोब है या गैस्ट्रो पार्ट के रूप में आपके सामने आता है। फिर यहाँ से आपको मालूम है यहाँ मल्टीपोलर जिसमें साफ एनसीईआरटी ने लिखा है ना, मल्टीपोलर में कौन सा सेरिब्रल, कौन सा कॉर्टेक्स के रूप में यहाँ आपके पास आता है। तो सेरिब्रल कॉर्टेक्स मतलब एक तरह से कौन सा पार्ट हो गया, ब्रेन, सेरिब्रल और सेरिब्रम, सेरिब्रल जो भी पार्ट है, तो इसका मतलब इसमें आपको मल्टीपोलर मिलते हैं। और सूडो यूनिपोलर के रूप में जिसे बोलते हैं डीआरजी, डॉर्सल रूट गैंग्लियन, या आप रिफ्लेक्स एक्शन वाले डायग्राम में देखते हैं 21.5 वाले में आपको डायग्राम में दिखेगा, है ना, वहां पर आप देखेंगे तो वहां रिफ्लेक्स एक्शन के रूप में डीआरजी के रूप में आपको मालूम है वहां पर दिख जाता है कि वास्तव में वो रिफ्लेक्स एक्शन होता है ना, जैसे पाँव यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ स्टिमुलेशन थोड़ा मारा गया, फिर पाँव आ गया, या फिर यहाँ से उस वाले पार्ट में जा रहा है, तो डीआरजी। तो मेन मतलब जो आया कौन सा, मैंने सारा समझा दिया इसलिए कि भाई आपको थोड़ा सा नॉलेज रहे, बाकी डायरेक्ट आंसर आ रहा है, कोई इसमें ज्यादा सोचने वाली बात नहीं थी। Where the multipolar nerve found in the brain, answer कौन सा लग गया बेटा, 4 नंबर। फिर उसके बाद देखो नेक्स्ट बेटा, यहां से आंसर आया दूसरा, which of the following ray impulse to the muscles, इनमें से कौन सा आवेग पेशी में प्रसारित होता है। आप अच्छी तरह जानते हैं, जैसे मान लो हमारे पास सीएनएस है, सीएनएस आपको मालूम है मेन मतलब ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड से रिलेशन बनाता है। अब ये ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से क्या होता है, जैसे कि मान लो आपको मालूम है यहाँ पर मान लेते हैं स्केलेटल मसल्स या इन मतलब आप वॉलेंट्री मान लो इसको, और इसको मान लेते हैं आप इनवॉलेंट्री मसल्स या स्मूथ मसल्स। तो यहाँ आपको मालूम है ये मैसेज जैसे मान लो यहाँ से ले रहा है तो लेने वाला कौन सा हो गया, एफरेंट, और फिर उसके बाद में दूसरा यहाँ मैसेज को जा रहा है वो हो गया इफरेंट। तो यहाँ से फिर उसके बाद में ये इसका रिलेशन जो होता है आपको मालूम है ना, क्रेनियल नर्व है या स्पाइनल नर्व है, तो स्पाइनल की एक्शन भी होती है इसमें मालूम है दोनों नेचर होते हैं मिक्स, और ये मोटर और मिक्स दोनों होते हैं। फिर आगे चलकर इसका रिलेशन से बनता है, जैसे आपको मालूम है पी एन एस से बनता है, और ये जाकर फिर इनका एक्शन करवाता है। तो दो प्रकार से करवाता है, ये सोमेटिक नर्व सिस्टम के रूप में और ये करता है और एक तरह से कौन सा ऑटोनोमिक नर्व सिस्टम के रूप में काम करता है। ये ऑटोनोमिक नर्व सिस्टम के रूप में काम कर रहा होता है। तो ऑटोनोमिक नर्व सिस्टम में आपको मालूम है ये वाला पार्ट है, तो ये ऑटोनोमिक नर्व सिस्टम आगे चल के किसमें आता है कि यहाँ पर स्पेशली किसमें आ रहा है autonomic nerve system, autonomic nerve system आ रहा है किसमें, दो में, एक तो कौन सा सिंपैथिन और दूसरा किसमें आता है पैरासिम्पैथिन। तो सारा रिलेशन देखो एक दूसरे से इंटरेक्ट होता है। तो ये पूछा है किसमें आवेग जो चल रहे हैं, भाई relay the muscles to the भाई इंपल्स ऑफ द मसल्स। अब मसल्स कौन सी है बेटा, यहाँ वॉलेंट्री भी आपने लिया, वॉलेंट्री मसल्स, और यहाँ कौन सी है इनवॉलेंट्री में स्मूथ मसल्स। तो इसका मतलब यहाँ पैरासिम्पेथिन भी काम कर रहा है, सिम्पेथिन भी कर रहा है, सोमेटिक भी कर रहा है, क्योंकि ये दोनों आपको मालूम है यहाँ इनवॉलेंट्री स्टेप में, ये वॉलेंट्री में, तो इसका मतलब यहाँ पर परानुकंपी अनुकंपी का एक सारे काम कर रहे हैं। इसमें से आपने देखा बेटा फोर्थ आंसर चला जाता है, मतलब चार नंबर। बहुत ही एनसीईआरटी के पैराग्राफ है, इसको मैंने इस तरीके से समझा दिया। पहला पैराग्राफ जो होता है ना उसमें इस प्रकार से ही लिखे हुए हैं और इससे आपको मालूम है इस तरीके से हम जानते हैं। नेक्स्ट बेटा अपने पास आया ये absolute refractory period correspond to the period. देखो बेटा आपको मालूम है कि जैसे मान लो आपने पढ़ा हो तो यहाँ पर 70 मिली वोल्ट जो होता है वो यहाँ से आपको मालूम है माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, ये रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल के रूप में इसका वैल्यू है। यहाँ से डिपोलराइजेशन होता है और फिर आपको मालूम है वापस से रिपोलराइज्ड होता है या हाइपरपोलराइज के रूप में चलता है। अब यहाँ पर आपको मालूम है इससे, और आप इसको बोलते हैं एज ए मतलब रिफ्रैक्टरी पीरियड, लेकिन यहाँ क्या पूछा है एब्सोल्यूट जो पार्ट आया ना एब्सोल्यूट, और आप जानते हैं एब्सोल्यूट का रिलेशन यहाँ होता है, तो एब्सोल्यूट जो पार्ट है वो मैं टॉप पे गया, तो यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि ये है रिफ्रैक्टरी, लेकिन एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टरी मतलब डिपोलराइजेशन से जो पार्ट बन रहा है और डिपोलराइजेशन जैसे स्टार्ट हो रहा है इंस्टिंक्ट, तो यहाँ पर ये पीरियड की स्टेप आती है। तो पुनः भरण काल किस काल के अनुरूप है ये पूछा गया है। तो इसका मतलब पहला है फ्रॉम the time the यहाँ से firing level to the reach unit, तो इनिशिएटिंग फेज टू डिपोलराइजेशन, मतलब पुनः ध्रुवण की प्रारंभिक अवस्था में पहुंचने के लिए एक जलावन स्तर के समय के रूप में। दूसरा है क्या है अब डीपोलराइजेशन ऑफ न्यूरॉन्स। बेटा डीपोलराइजेशन ऑफ न्यूरॉन्स से तो मतलब ही नहीं बन रहा, क्योंकि पीक टाइम को आपने यहाँ पर इंटरेक्ट करके समझाने की कोशिश की। दूसरा है hyperpolarisation of the neuron. अब हाइपरपोलराइजेशन आ रहा है लेकिन रिफ्रैक्टरी में एब्सोल्यूट की बात चल रही है। और फिर है of the repolarisation of the neuron, repolarisation of neuron. तो इसका मतलब आप जानते हैं कि यहाँ पर इस प्रकार की स्ट्रक्चर बन रही है, तो ये स्टेप क्या होता है कि form of the time like क्या होगा एक तरह से firing level of reach to until initiating phase of the polarisation, पुनर्ध्रुवण की प्रारंभिक अवस्था से पहुंचने के लिए जलाभाव स्तर के समय में, मतलब यहाँ पहुंचने के लिए भाई यहाँ से स्टार्ट है, तो एब्सोल्यूट जो रिपोलराइजेशन की स्टेप है वो कौन सी है, तो इसमें आंसर कौन सा लग गया फर्स्ट। थोड़ा घुमाया हुआ है, इसमें टेंशन करने की जरूरत नहीं है लगता है, क्योंकि देखो लैक ऑफ नॉलेज आदमी को परेशान करता है, थोड़ा सा ध्यान देके इसको समझना था। नेक्स्ट इसके बाद आता है बेटा कि selection the set of the Selection the set of the ions which are mainly responsible polarization state of the nerve impulse. देखो क्या कह रहा है, तंत्रिका झिल्ली ध्रुवित अवस्था में रखने के लिए मुख्यतः आयनों का समूह जिम्मेदार है। बेटा देखो क्या होता है, जैसे मान लो ये एक्सोलेमा है, अब यहाँ आपको मालूम है कि जैसे अपन देखते हैं कि बाहर की तरफ पॉजिटिव चार्ज और अंदर की तरफ नेगेटिव चार्ज, और ये अवस्था कौन सी है, पॉलीराइज्ड स्टेज। इसमें क्या होता है, पोटेशियम तो बहुत ज़्यादा आपके पास यहाँ पर रहते हैं और सोडियम यहाँ पर कम होते हैं। और दूसरा क्या है, नेगेटिव चार्ज वाली यहाँ पर क्या होती है, प्रोटीन होती है, और ये मेम्ब्रेन स्टेप ही इसे पॉलीराइज्ड स्टेज कहा गया। तो अगला पूछ रहा है यहाँ पर कि ध्रुवित अवस्था बनाए रखने के लिए आयनों का कौन सा समूह है। तो बेटा मैंने दो की नाम बोले हैं, सोडियम प्लस पोटेशियम आपके पास आ रहा है, और यहाँ आपको मालूम है सोडियम और पोटेशियम केवल दो नंबर पे आपको दिखाई दे रहा है, इसका मतलब आंसर दो चला जाता है। और फिर यहाँ अपने देखते हैं बेटा, लास्ट है अपने जूलॉजी का। अब लास्ट में क्या देखा आपने, पूछा है सिलेक्ट the incorrect statement, गलत कथन का चयन कीजिए। अब जानते हैं कि nerve certain fibres are enclosed by the medullary sheath, जैसे मान लो ये है, और मेडुलरी शीथ में स्वान सेल या ओलिगोडेंड्राइट सेल्स काम करती है, और यहाँ पर आपको मालूम है बीच में जहाँ गैप लगता है उसे आपको मालूम है एक तरह से रैनवियर के नोड के नाम से जानते हैं, और यहाँ सॉल्टेटरी मैकेनिज्म होती है, तो जंपिंग भी स्पीड होती है और स्पीड से वहां पर कंडक्ट होता है। तो निश्चित तंत्रिका जो होती है वो तंतु मेडुलरी आचरण से घिरा रहता है, ये संवहन क्रिया को आसान बनाता है, बिल्कुल एक बेटर कंडक्शन देने के लिए इंसुलेटर के रूप में काम करता है। इसका मतलब आप जानते हैं ये तो बिल्कुल सही, क्योंकि ये पूछा गया गया है इनकरेक्ट के रूप में। दूसरा है synaptic cleft is always present in electric synapse, बेटा ये तो बिल्कुल ही गलत है, कारण क्योंकि यहाँ दो नंबर आंसर जाएंगे। ये कह रहा है कि जैसे मान लो हम देखते हैं कि ये इलेक्ट्रिक इंपल्स है, अब इलेक्ट्रिक इंपल्स में क्या होता है, यहाँ से गैप डायरेक्ट इंटरेक्ट होता है, तो क्लिप्ट जो बनती है वो किसमें बनती है, न्यूरोट्रांसमीटर के रूप में। ये वेसिकल्स है, इसमें न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, भरे हुए होते हैं, और यहाँ न्यूरोट्रांसमीटर किसमें दिखते हैं, यहाँ से दूसरा पार्ट होता है, इसके रिसेप्टर कहाँ होते हैं, यहाँ पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं, तो ये रिसेप्टर इसको इंटरेक्ट कर देंगे, तो यहाँ हुआ सिनेप्टिक क्लिप्ट, और सिनेप्टिक क्लिप्ट किसमें प्रेजेंट हुआ, केमिकल है ना ट्रांसमिशन में हुआ है, ना कि इलेक्ट्रिक में, क्योंकि इलेक्ट्रिक में तो सिर्फ यहाँ पर 0.2 मीटर के गैप के रूप में होता है, सिनेप्टिक क्लिप्ट तो एब्सेंट होता है। और ये कह रहा है कि सिनेप्टिक क्लिप्ट जो होता है या दरार हमेशा इलेक्ट्रिक सिनेप्स में होती है, ये तो बिल्कुल गलत है। इसका मतलब दो नंबर यहाँ से इनकरेक्ट स्टेप में आ जाता है, आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं रही है क्योंकि आपसे पूछा गया है। अब उसके बाद फिर भी देख लो, impulse transmitted across to chemical synapse slower than the electric synapse, क्योंकि आवेगों का सिनेप्स जो रासायनिक सिनेप्स इलेक्ट्रिक सिनेप्स की तुलना में कम होती है, क्योंकि बेटा इसमें तुरंत फास्ट होना ही है क्योंकि गैप नहीं है। दूसरा न्यूरोट्रांसमीटर एक्सॉन अंतिम सिरे से निकलते हैं, तो आपको मालूम है बेटा ये न्यूरोट्रांसमीटर एक तरह से टर्मिनल एक्सॉन है और न्यूरोट्रांसमीटर यहीं से ही निकल रहे हैं, तो अंतिम से ये भी सही हुआ, तो इसका मतलब आंसर कौन सा गलत है इसमें आपको मालूम है गलत पूछा गया है, तो दो नंबर इसका आंसर गलत चला जाता है। मुझे उम्मीद है काफी अच्छा हुआ होगा। और देखो बेटा इसका पूरा फायदा उठाओ। और आपको मालूम है कि जब इस प्रकार के, क्योंकि इनाम जैसे ठीक है व्यक्ति को चाहे एक पेन मिले और चाहे लाखों रुपए मिले, इनाम इनाम ही होता है बेटा। इसको पक्का आपको अच्छी तरह आपने टेस्ट भी दिया है और ऐसे CLC कंडक्ट करवाती रहती है एग्जाम, तो आप इनको अपने दोस्तों से भी, अपने फ्रेंड्स से, अपने रिलेशन वालों से, ऐसे कोई भी एग्जाम हो उनको दिलाए। और कोई गरीब बच्चे हैं तो उनमें तो बेटा पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और मुझे उम्मीद है काफ़ी अच्छा गया होगा। और मिलते हैं आपके इनाम के time. Okay, best of luck और रिजल्ट आप देख लेंगे। जय CLC, विजय CLC.
हाँ जो बच्चों वेलकम है जय CLC, myself Pradeep Takhar, team mathematics CLC Sikar. तो बच्चों अपना जो TECNO का एग्जाम हुआ है इसका अंदर मैथमेटिक्स सेक्शन जो है वो स्पेशली ट्वेंटी सेवेंटी सिक्स से लेके हंड्रेड तक के सवाल, पच्चीस सवाल बच्चों इसके अंदर आपके पास हैं, ठीक है ना। तो बच्चों मेरे पास क्या है सेवेंटी सिक्स का पहला सवाल देखिएगा, द पावर सेट बच्चों। तो सेट ए में क्या दो एलिमेंट है, तो पावर सेट ऑफ ए में बेटा कितना आएंगे बताओ भाई, चार एलिमेंट आएंगे बेटा, चार एलिमेंट एक में बस, ठीक है ना। तो फोर्थ वाला आंसर सही होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट पर जाओ बेटा, नेक्स्ट सेवेंटी सिक्स बेटा, है ना। थोड़ा मिनिमम एलिमेंट ऑफ है ना N of A union B, ठीक है ना, वो हमारे पास क्या जाएगा बोलो भाई, इन दोनों का मैक्सिमम तो मेरे पास वो सिक्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। तो बेटा इसका वेन डायग्राम बना लीजिए आप, सेट ए सेट बी और बेटा मेरे पास सेट सी, ठीक है ना। तो दे मतलब बेटा ये मैथ्स मान लो, फिजिक्स मान लो, केमिस्ट्री मान लीजिए, ठीक है ना। तो मेरे पास मैथ्स में क्या हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं, फिजिक्स में क्या सेवेंटी बेटा, केमिस्ट्री के अंदर मेरे पास क्या है फोर्टी स्टूडेंट्स हैं। बेटा तीनों में कितने बताओ, तीनों बच्चा अठारह एलिमेंट्स हैं, ठीक है ना। अब मेरे पास क्या बोलो भाई बेटा, फिजिक्स और फिजिक्स और मैथमेटिक्स थर्टी बेटा, तो ये बारह बच गए। उसके बाद बच्चों मैथमेटिक्स एंड केमिस्ट्री, तो बेटा मैथ और केमिस्ट्री मेरे पास कितने भाई, मैथ्स एंड केमिस्ट्री मेरे पास बेटा है अठारह है, तो मेरे पास ये दस बच गए। और बच्चों मेरे पास क्या बोलो भाई, एंड फिजिक्स एंड केमिस्ट्री बेटा तेईस है ना, फिजिक्स और केमिस्ट्री बेटा तेईस है, तो तेईस मेरे पास ये अठारह आ गए किसमें से, तो मेरे पास बच्चों ये पांच आ गए। तो उसने बोला कि मैथमेटिक्स अलोन में कितने बच्चे आएंगे, ठीक है ना। तो बस घटा दो बेटा, हंड्रेड में से क्या घटा दे मेरा, बारह माइनस अठारह माइनस का दस, तो बच्चों ये क्या बन गया अभी तीस चालीस, तो साठ बच्चों आ जाएगा, ठीक है ना। So sixty will be the answer. Next पर बेटा, ठीक है ना। बेटा मेरे पास क्या बोलो भाई, विच एक्स आई कंटेन्स है ना टेन एलिमेंट्स। तो बच्चों मैं इसको यहाँ पे बोल सकता हूँ, मेरे पास मान लीजिए बेटा दस दस दस, ठीक है ना, फॉर द फिफ्टी सेट्स मेरे पास मान लीजिए बच्चों फाइव हंड्रेड एलिमेंट्स है, ठीक है ना। और if each element of set A T is contained in exactly twenty बेटा, तो ट्वेंटी से डिवाइड कर दो तो मेरे पास ट्वेंटी एलिमेंट्स बच्चों से डिफरेंट एलिमेंट आ जाएंगे, ठीक है ना। और मेरे पास यहाँ से क्या बोलो भाई, इस वाई आई कंटेन सिक्स एलिमेंट्स बच्चों, तो मेरे पास सिक्स कंटेंट एलिमेंट्स कर रहा है ना। तो मेरे पास यहाँ पे कितने एग्जैक्ट आ जाए बताओ, फाइव एन क्या, तो बच्चों फाइव एन अपॉन सिक्स में कंटेंट बताओ, फाइव एन बाई सिक्स बराबर इट शुड बी ट्वेंटी फाइव। तो बच्चों मेरे पास ये पांच, तो एन विल बी थर्टी। तो बच्चों मेरे पास एन यहाँ पे क्या बन जाएगा भी थर्टी बच्चों बन जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट आ जाओ ठीक है, तो बेटा मेरे पास ये सिंपल सा सवाल है, सेट ए मेरे पास क्या है बोलो भाई, ये आ जाए मेरे पास है ना माइनस टू से लेके प्लस टू बेटा, ओपन ब्रैकेट में आ जाएगा बेटा, ओपन ब्रैकेट के अंदर मेरे पास आ जाएगा, ठीक है ना। और मेरे पास सेट बी क्या बोलो भाई, एक्स माइनस का टू इधर क्या थ्री से ज्यादा है, या बेटा मेरे पास क्या भाई less than equals to minus का थ्री है, एक्स माइनस टू क्या भाई थ्री ज्यादा या थ्री से कम, तो x will be less more than equals to पांच, और बेटा यहाँ पे क्या है बोलो भाई x is less than equals to minus एक। तो बच्चों मेरे पास यहाँ पे पांच से बेटा ज्यादा है ना, तो पांच से लेके इस साइड में, और बेटा माइनस एक कहाँ पे आएगा, यहाँ पे क्या बेटा यहां से लेके यहां तक। अब उसने बच्चों अपने क्या बोला भाई, उसने बच्चों अपने बोला है कि then है ना बी माइनस ए, तो बच्चों बी माइनस ए मेरे पास ये आएगा नहीं, ठीक है ना। तो मेरे पास क्या है बेटा ए यूनियन बी, यदि अपन ए और बी को बच्चों यूनियन ले लें तो मेरे पास क्या आएगा बताओ बेटा, ए यूनियन बी में मेरे पास क्या आएगा बताओ भाई, सेट ए और बच्चों सेट बी का अपन यूनियन ले लें तो मेरे पास क्या आएगा बोलो भाई, <clears throat> बस केवल बच्चों टू और पांच नहीं आएगा सबके पास, ठीक है ना, टू और पांच नहीं आएगा, ठीक है। तो टू और पांच इसके अंदर नहीं आ सकता, ठीक है ना, टू और पांच, R union B, A union B बेटा है ना, तो पांच इसके अंदर पार्ट इसमें आ गया, ठीक है। तो बेटा मेरे पास यदि मैं बी माइनस ए को बोलूं, बी माइनस ए मेरे पास कितना आएगा, बी में से ए घटा दूं क्या, बी में से बच्चों सेट ए को अपन घटाएंगे तो मतलब बी मेरे पास कौन सा बोलो भाई, बी बच्चों मेरे पास कंप्लीट ये वाला पार्ट है और वो वाला पार्ट है ना, तो बी में से ए को घटाएंगे तो बेटा बी में से ए को घटाएंगे तो मेरे पास क्या है बताओ भाई, बी में से सेट ए को अपन माइनस कर दें तो मेरे पास बच्चों बी सेट तो मेरे पास ये था ना, बी तो मेरे पास बच्चों ये है ना, माइनस एक से इधर वाला और बच्चों पांच से इधर वाला, ठीक है। और बच्चों मेरे पास सेट ए क्या बोलो भाई, माइनस दो से लेके बच्चों प्लस का दो, मतलब यहां से यहां वाला, ठीक है भाई। मेरे पास बच्चों ये ऊपर वाला सेट तो बी था और बच्चों ये सेट मेरे पास क्या बोलो भाई ए सेट है ना, ये मेरे पास बच्चों सेट ए था, ठीक है। तो बेटा मेरे पास बी माइनस का ए है ना, सेट बी में से मैं ए को घटा दूं तो मेरे पास ऑब्वियस सी बात है क्या बचेगा बोलो भाई, बी में से अपन ए सेट को घटा दें, बी में से, या बेटा ए माइनस का बी मेरे पास क्या बचेगा भाई, ए में से बी को घटा दें, बेटा ए में से अपन बी को माइनस कर दें तो मेरे पास ए में से बच्चों माइनस बी को माइनस कर दें तो मेरे पास बच्चों यहां से क्या बी, बी, बी माइनस ए बच्चों यहां से क्या है बोलो भाई, बी के वो एलिमेंट जो ए में नहीं है बेटा, तो बी के वो एलिमेंट जो ए में नहीं है बच्चों, है ना, तो मैं वो मेरे पास क्या है बताओ भाई, बी सेट के वो एलिमेंट जो सेट ए में मेरे पास नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना, तो मेरे पास सेट बी के वो एलिमेंट जो सेट ए में नहीं आ रहे हैं, तो बच्चों मेरे पास ये तो कभी नहीं आएगा, तो मेरे पास ये आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, सी आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। बेटा मेरे पास ये क्या बोलो भाई, then tan square theta one, थोड़ा इसको आप चेंज कर लो यार, ये मेरे पास जाएगा वन माइनस का कोस थीटा वन अपॉन बेटा वन प्लस का कोस थीटा वन। अब बच्चों रिप्लेस कर दो उसको, वन माइनस का कोस थीटा वन मेरे पास क्या बोलो भाई, ये मेरे पास है two cos theta two minus one upon two minus का cos theta two upon one plus twice of cos theta two minus one upon two minus का कोस थीटा टू बेटा। कैंसिल होने पे तुम्हारे पास आंसर सवाल क्या आएगा, थ्री आंसर आएगा, ठीक है ना, थ्री will be the answer. बेटा नेक्स्ट पे आ जाओ, नेक्स्ट पे find the value of this one, ठीक है बेटा। तो आप इसको बड़े आराम से चेंज कर सकते हो भी, है ना। इसको अपन लिख सकते हैं one upon one upon cos pi by seven plus one upon cos three pi by seven plus का वन अपॉन बेटा cos five pi by seven. बच्चों अब इसका एलसीएम मेरे पास जाएगा कोस पाई बाय सेवन, है ना, cos three pi by seven cos five pi by seven बेटा। तो ये मेरे पास बन जाएगा cos three pi by seven cos five pi by seven plus का cos five pi by seven into cos five pi by seven plus का cos pi by seven into बेटा cos three pi by seven बेटा, ठीक है ना। इसको सभी को टू से टू से इंटू कर दो बेटा, आप टू से टू से इंटू कर दो बेटा, ठीक है ना। तो इसको मैं रिप्लेस कर सकता हूँ, रिप्लेस बच्चों करने के बाद कैंसिल आउट मेरे सवाल का आंसर आ जाएगा आठ आ जाएगा, ठीक है ना, eight will be the answer. Next पर बेटा, the number of values of t बेटा, तो मेरे पास है ना साइन की पावर चार टी है बराबर क्या बेटा वन प्लस का टेन पावर फोर टी भी, ये वैलिड का बच्चों जब साइन टी तुम्हारे पास क्या जाए भाई एक और टेन टी बच्चों क्या जाए बोलो भाई जीरो, ऐसा तभी संभव बच्चों बच्चों टी क्या तुम्हारे पास जाए पाई बाई टू, ठीक है, बट ये ऐसा पॉसिबल नहीं बेटा यहाँ पे, तो जीरो आंसर आएगा, ठीक है, option number first. The number of solution बेटा दिस वन, तो ग्राफ बना लो दोनों के यार, साइन एक्स के माइनस पाई बाई टू से लेके पाई के अंदर बच्चों ग्राफ बना लो। यहाँ पे इसका ग्राफ कैसा आएगा बोलो भाई, मोड़ लगा रखा है क्या, तो बेटा इसका ग्राफ ऐसा कुछ बन जाएगा, ऐसा ग्राफ है ना, ऐसा वाला ग्राफ, सॉरी पाई को यहाँ ले लीजिए आप, ये ऐसा वाला ग्राफ बच्चों बन जाएगा। और कोस टू एक्स का बच्चों ग्राफ कैसा बनेगा बोलो भाई, बेटा कोस टू एक्स का ग्राफ तुम्हारे पास ऐसा बन जाएगा और यहाँ पे कुछ ऐसा बन जाएगा, ठीक है। तो एक दो तीन, तो बेटा तीन आंसर जाएंगे सवाल के, ठीक है ना। नेक्स्ट पे आ जाओ बेटा, ए तुम्हारे पास क्या बन गया बोलो भाई, लगभग बेटा तुम्हारे पास ए बन गया रूट टू, और बच्चों बी को बी स्क्वायर में यहाँ से कर लो बेटा, बी स्क्वायर मेरे पास क्या है बोलो भाई, वन प्लस का साइन एटी एट डिग्री जाएगा बेटा। तो मेरे पास ये क्या ऑब्वियसली बात है लेस देन आपका टू है, तो बी मेरे पास क्या बोलो बेटा लेस देन रूट टू है, तो मेरे पास ए क्या बन गया बी लेस देन, सॉरी बी क्या बन गया बोलो बेटा लेस देन ए बन गया ठीक है ना, क्योंकि बी तो मेरे पास रूट टू से छोटा ना, तो बच्चों बी मेरे पास क्या बन गया बी ए छोटा बी, तो ए मोर देन बी, ठीक है, पहला सही है। अल्फा बीटा आपके पास बच्चों दे रखा है, तो आप यहाँ पे फॉर्मूला लगा दीजिए बस, ठीक है ना। तुम्हारे पास टेन अल्फा बच्चों यहाँ से क्या बताओ, tan alpha will be tan beta plus का गामा, बच्चों यहाँ पे फॉर्मूला फिर से लगा दो तो तुम्हारे पास बच्चों सवाल का आंसर जाएगा, तीसरा बच्चों सवाल का आंसर जाएगा, ठीक है ना, तीसरा डायरेक्टली फॉर्मूला लगाना है। Which of the following is least बेटा, है ना, तो तुम ग्राफ देख लो बेटा साइन का, साइन का तुम्हारे पास ग्राफ ये बनता है, ये पाई है, ये बच्चों तुम्हारे पास टू पाई है, ये बच्चों तुम्हारे पास जीरो, ठीक है ना। तो तुम्हारे पास साइन टू तो लगभग पाई बाई टू के आसपास यहाँ पे आएगा, ये तो टू मतलब यहाँ बच्चों, थ्री बिल्कुल यहाँ बच्चों, और सात तुम्हारे पास बच्चों यहाँ पे लगभग आएगा, ठीक है, सेवन यहाँ पे आएगा और वन बच्चों यहाँ पे आएगा। तो ऑब्वियसली बात बच्चों सबसे छोटा कौन सा आएगा, साइन थ्री आ जाएगा, ठीक है ना, साइन थ्री।
ठीक है बेटा, ये तुम्हारे पास क्या है। अब बेटा इन दोनों को तुम एक साथ अरेंज कर लो, two sec square A minus का two into cosec square A और प्लस बच्चों मेरे पास क्या बोलो भाई, कोसेक माइनस बेटा minus minus sec power four A और बच्चों minus cosec power four A बेटा, ठीक है ना। अब तुम इसको बेटा टू यहां से बाहर निकाल लो, ठीक है ना, सेक स्क्वायर ए और बच्चों माइनस का टेन स्क्वायर ए, ठीक है ना, ब्रैकेट बच्चों वन और माइनस मेरे पास यहाँ पे क्या बन जाएगा बोलो भैया, या फिर ये निकालो बाहर, ठीक है ना, तो टू माइनस और मेरे पास यहाँ से क्या बोलो बेटा अभी सेक पावर फोर है ना, तो मेरे पास बन जाएगा सेक स्क्वायर ए प्लस का बच्चों टेन स्क्वायर ए, ठीक है ना, सॉरी कोसेक स्क्वायर ए। अब बेटा सेक को कोसेक को आप टेन की फॉर्म में चेंज कर लो तो मेरे पास सवाल का आंसर बच्चों बन जाएगा, ठीक है ना, वन बाई रूट टू बन जाएगा, ठीक है ना, one by root two. First वाला फर्स्ट बच्चों से हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट पे आ जाओ बेटा, इसमें अल्फा पाई बाई टू रख दो, अल्फा को जीरो रख दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना। अल्फा को जीरो रखा तो साइन ये वन, ये बच्चों जीरो माइनस का टू इंटू बेटा ये तुम्हारे पास sine pi by six pi by two one और प्लस बच्चों जीरो है ना बेटा, थ्री माइनस का टू आपके पास सवाल का आंसर बेटा बन गया वन है ना, तो first will be correct. Next आ जाओ बेटा, पी एक्स बच्चों है ना, इन दोनों डिवाइड करा तो पी एक्स बच्चों डिफरेंस को डिवाइड करेगा तो एक्स पांच चार प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का पच्चीस माइनस बच्चों डिफरेंस को भी डिवाइड करने वाला ना, तो बेटा फोर एक्स स्क्वायर और प्लस का अट्ठाईस एक्स प्लस का पांच, बच्चों इसको भी डिवाइड करेगा तो डिफरेंस में मेरे पास क्या है बताओ, ये माइनस का टू एक्स पावर फोर और बच्चों मेरे पास यहाँ पे बन जाएगा ये डिफरेंस के हिसाब से अपन देखें तो मेरे पास ये क्या बनेगा बोलो भाई, हाँ, मतलब थोड़ा सा बेटा इसको आप चेंज कर लीजिए है ना बेटा, डिफरेंस के हिसाब से अपन डिवाइड करेंगे इसको तो मेरे पास है ना थ्री से इंटू कर देंगे अपन इसको, ठीक है, मतलब थ्री इंटू बेटा एक्स पावर फोर प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का पच्चीस माइनस बेटा थ्री एक्स पावर फोर प्लस का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का अट्ठाईस एक्स प्लस बच्चों पांच, इसको भी डिवाइड करेगा ठीक है ना। तो बेटा ये अठारह एक्स, अठारह माइनस का चार, तो बेटा ये बन जाएगा मेरे पास फोर्टीन एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी एट एक्स और प्लस बच्चों बन जाएगा मेरे पास सेवेंटी बेटा, ठीक है ना। तो फोर्टीन यहाँ से बाहर निकालेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस का पांच बच्चों, ये तुम्हारे पास पी एक्स टाइप से बन जाएगा, ठीक है ना। तो पी ऑफ वन तुम्हारे पास क्या बन गया बोलो भाई, एक माइनस का दो प्लस पांच, तो छह चार बन गया, ठीक है ना। तो सवाल का बच्चों आंसर क्या बन गया, फोर बन जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, तो बेटा आपके पास वन अपॉन अल्फा का रूट है तो एक्स रख दो, यहाँ पे अल्फा क्या बन गया अभी वन बाई एक्स बन गया, अब यहाँ पे रख दो स्क्वायर, तो अल्फा स्क्वायर इसका रूट है तो बेटा one by x square minus का थ्री बाई एक्स माइनस का टेन इक्वल्स टू जीरो। तो बच्चों यहाँ पे क्या बन गया अभी, अब मतलब एक्स स्क्वायर बच्चों यहाँ पे एलसीएम आ गया, तो वन माइनस का थ्री एक्स माइनस का दस एक्स स्क्वायर बराबर जीरो बेटा, तो ये बन गया टेन एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का वन इक्वल्स टू जीरो है ना। तो दस एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का वन बेटा, ठीक है ना। तो सवाल का आंसर बेटा बन गया तीसरा, ठीक है ना। तीसरा बच्चों आपका सवाल का आंसर बन जाएगा, ठीक है भाई। बेटा नेक्स्ट पे आ जाओ, ये टेन अल्फा टेन बीटा रूट्स है बेटा, है ना, तो इसका फॉर्मूला लगा दो बस, तो टेन अल्फा प्लस का टेन बीटा अपॉन वन माइनस का टेन अल्फा इंटू में टेन बीटा भी, ठीक है ना। तो टेन अल्फा प्लस बीटा क्या है बोलो बेटा, माइनस का b by a upon one minus का सी बाई ए बच्चों, ठीक है ना। तो मेरे पास ये क्या बनेगा, माइनस का b by a upon a minus का सी अपॉन सी बच्चों, तो बन जाएगा बी अपॉन सी माइनस का ए, है ना, बी अपॉन सी माइनस का ए, तो बी अपॉन सी माइनस ए बेटा सवाल का आंसर हो जाएगा बी, है ना, बी सही है। नेक्स्ट पे आ जाओ, set of values of f four b two lies between the roots बेटा, तो टू रूट के बीच में कब लाई करेगा भाई, एफ फोर टू तुम्हारे पास क्या लेस देन जीरो, तो F four two less than zero कर दो बस, तो चार प्लस ए प्लस का two into x two minus का ए प्लस का three, it should be less than zero बेटा, ठीक है ना। तो इससे मेरे पास सवाल का बच्चों आंसर बन जाएगा माइनस इनफाइनाइट से माइनस फाइव, ठीक है, पहला। नेक्स्ट पर आ जाओ, अल्फा बीटा है, अल्फा तुम्हारे पास ज्यादा रूट है बेटा, तो रूट का सम तुम्हारे पास क्या है बोलो भाई, अल्फा प्लस बीटा तुम्हारे पास बच्चों नेगेटिव आ रहा है इसका, और अल्फा एंड बीटा बच्चों क्या आ रहा है भाई, वो भी नेगेटिव आ रहा है मेरे पास, तो मेरे पास रूट कुछ ऐसे बन जाएंगे बेटा, ये मेरे पास जीरो है, मेरे पास ये क्या बोलो भाई बीटा, बेटा मेरे पास ये अल्फा, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली बात है बच्चों कि बीटा क्या अभी नेगेटिव और अल्फा, और बेटा इससे बड़ा कौन होगा, बीटा मोड हो जाएगा, ठीक है ना, बी सही है। नेक्स्ट पे आ जाओ 95, the number of solution of this equation बेटा, ठीक है ना। तो आप इसको यहाँ पे, अ, x minus three power x plus one by four बेटा इधर से क्या आएगा भाई, एक्स माइनस थ्री का मोड इसकी पावर एक्स माइनस का टू बाई थ्री बेटा, तो एक तो एक्स का मान थ्री होगा बेटा, एक बेटा इसको मान अपन क्या कर दें भाई, एक्स माइनस थ्री बराबर प्लस माइनस वन क्या, तो दो आंसर यहां से, एक पावर बच्चों बराबर कर दो, तो एक दो तीन और चार बेटा, चार सवाल के आंसर जाएंगे, ठीक है, फोर। नेक्स्ट पे आ जाओ, solve for the number of integral values of x, ठीक है। तो बेटा इसको बड़े आराम से अपन सिंपलीफाई कर लेंगे यार, तो log x बेस टू का पावर फोर माइनस, इसको बच्चों मैं क्या लिख दूंगा अभी टू पावर माइनस एक, तो इसको मैं लिख दूंगा, अ, log टू बेस, क्योंकि स्क्वायर ऊपर है ना तो कोई फर्क वाली बात नहीं है, इसका पावर दो minus twenty log x base two plus का वन फोर्टी एट और लेस देन जीरो बेटा, ठीक है ना। तो आप इसको यहाँ पे log x बेस टू का पावर चार माइनस बेटा ये बन जाएगा five into log x base two minus two इसका पावर टू माइनस का twenty times x base two plus का वन फोर्टी एट और लेस देन जीरो बेटा, ठीक है ना। तो log x बेस टू का अपन अभी टी रख देंगे यार, तो मेरे पास ये क्या बनेगा टी पावर चार माइनस पांच टी माइनस का दो इसकी पावर दो माइनस का ट्वेंटी टी प्लस का one forty eight less than zero बेटा, ठीक है ना। अब इसको अपन यहाँ से सोल्व करेंगे बेटा, तो मेरे पास क्या है बताओ ये बच्चों, ये मेरे पास इक्वेशन यहाँ से बनेगी, ठीक है बेटा, अपन इसको भी सोल्व करेंगे ना तो मेरे पास इक्वेशन बनेगी यहाँ पे टी पावर चार माइनस का पच्चीस टी स्क्वायर और बेटा मेरे पास प्लस का वन फोर्टी फोर लेस जीरो बेटा, ठीक है ना। अब इसको अपन बच्चों सोल्व करेंगे तो मेरे पास यहाँ पे टी स्क्वायर बच्चों आएगा, आ, ये आ जाएगा सोलह और नौ क्या, तो बच्चों मेरे पास टी स्क्वायर आ जाएगा यहाँ से, है ना बच्चों, मेरे पास टी यहाँ से बच्चों बन जाएगा, आ, ठीक है बेटा, सोलह और नौ इसके फैक्टर आ जाएंगे, तो मेरे पास टी स्क्वायर कहाँ पे आएगा बेटा, नौ से लेके सोलह में आएगा, ठीक है ना। तो बच्चों टी कहाँ पे आएगा, तीन से लेके चार में आएगा। और टी बच्चों मेरे पास क्या बोलो भाई, log x base to है, तो बेटा log x base to मेरे पास क्या भाई, वो मेरे पास तीन से लेके चार में है। तो बेटा x कहाँ पे आएगा बताओ भाई, आठ से लेके सोलह में आएगा, ठीक है ना बेटा। तो आठ से लेके सोलह का मीनिंग क्या बेटा, इसके सात रूट आ जाएंगे, ठीक है ना बेटा, सात रूट आ जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट पे जाओ बेटा, बड़ा, बड़ा ही सिंपल सा सवाल है, ठीक है ना, बस आपको सिंपली इसको सोल्व करना है, ठीक है ना। उधर से इसको सोल्व करना, मेरे पास क्या बताओ थ्री एक्स प्लस ग्यारह लेस देन इक्वल्स टू बारह, सॉरी बाईस, so three x less than equals to ग्यारह, तो एक्स लेस देन इक्वल्स टू ग्यारह बटा तीन, ठीक है बेटा। तो ग्यारह बटा तीन इसमें दिया बस, तो ये हो जाएगा आंसर, ठीक है ना। तीसरा बेटा नेक्स्ट पे जाओ नाइनटी एट पे, ठीक है बेटा। इससे क्या अपन बोलेंगे बताओ, एक्स का माइनस का four less than equals to six और more than equals to minus का सिक्स। तो बच्चों यहाँ पे क्या बन गया, x square is more than equals to four और लेस देन इक्वल्स टू सोलह बेटा। तो एक्स मेरे पास क्या बन गया अभी, टू से लेके फोर और माइनस टू से लेके बच्चों फोर, है ना। तो बेटा डी आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, डी। नाइनटी एट पे जाओ, कंप्लीट सॉल्यूशन this one. तो बेटा एक्स माइनस वन का मोड माइनस का एक, ये बच्चों मेरे पास माइनस एक से लेके प्लस एक में आएगा। अब एक जोड़ दो बेटा सभी जगह, तो जीरो से लेके मोड एक्स माइनस एक और लेस टू बेटा, ठीक है ना। तो मेरे पास एक्स माइनस एक कहाँ पे जाएगा बेटा, माइनस दो से लेके प्लस दो में हो जाएगा, तो माइनस एक से लेके और तीन, तो माइनस एक से लेके बच्चों सवाल का आंसर आ जाएगा तीन, है ना, माइनस एक से लेके तीन, माइनस एक से लेके तीन बेटा, है ना, बी सही है, ठीक है बेटा। इसको अपन पॉजिटिव करेंगे तो अपन मेरे पास क्या है, टू एक्स माइनस का एक अपॉन बेटा एक्स कॉमन आ गया, तो टू एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स प्लस का one, it should be positive. अब बेटा इसके फैक्टर्स निकाल लीजिए आप, बीस क्या जाएंगे, टू एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स माइनस का, नहीं sorry, two x square plus का टू एक्स प्लस का एक्स प्लस का वन बेटा, तो टू एक्स एलसीएम कॉमन आ गया, एक्स प्लस एक plus one into x plus का एक। तो बच्चों मेरे पास ऊपर क्या क्या बताओ अभी, टू एक्स माइनस एक upon x into x plus एक इंटू बेटा टू एक्स प्लस का एक, है ना, it should be positive. अब इसके फैक्टर बेटा निकाल लीजिए आप, फैक्टर हिसाब से देखें तो मेरे पास यहाँ पे बेटा ये पहला सवाल आना चाहिए, हो जाएगा ना, फर्स्ट पार्ट बेबी ग्राफ से आ जाएगा, ठीक है, फर्स्ट पार्ट, ठीक है। ये बच्चा अपना TECNO एग्जाम था, ठीक है। I hope आपका पेपर बहुत अच्छा होगा, ठीक है ना, एंड आपने बहुत कुछ पेपर से सीखा होगा, ठीक है ना। Thank you, all the best, जय CLC.